Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सब जानेंगे NCERT Saar Sangrah का ये हमारा Polity सब्जेक्ट से ये पार्ट दूसरा वीडियो है। ये हमारा पार्ट टू होगा। इससे पहले एक और पार्ट अपलोड किए गए हैं, जो लोग नहीं देखे हैं उसे भी आप लोग ज़रूर देख लेंगे। और इसके साथ ही NCERT Saar Sangrah जो कि mahesh kumar barnwal सर की बुक है, इससे हिस्ट्री का जो तीनों पार्ट है, एंशिएंट और मॉडर्न का, साथ ही मेडिवल का, ये सभी अपलोड किए गए हैं। साथ ही Indian Geography का भी किया गया है और साइंस का तीनों sector physics, chemistry, bio upload किए गए हैं। वो सभी वीडियो का ही मास्टर वीडियो अपलोड किए गए हैं और ये भी हमारा मास्टर वीडियो होगा जिसमें पार्ट वन Polity का अपलोड किया गया है और ये पार्ट टू होगी। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पीडीएफ डाउनलोड करेंगे और ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करेंगे, जहां पर आपको टेलीग्राम, व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप दिए गए हैं। वहां से फेसबुक ग्रुप और सभी ग्रुप को ज्वाइन करेंगे जिससे आपको डायरेक्ट और समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए, उम्मीद है आप लोग को इससे पहले के वीडियो भी पसंद आए होंगे। आज हम लोग शुरू करेंगे Indian Polity का अगला चैप्टर राष्ट्रपति। इससे पहले हम लोगों ने पहले पार्ट में मूल कर्तव्य यानी फंडामेंटल ड्यूटी तक के जितने भी पार्ट्स थे और प्रमुख तथ्य वो सभी जाने थे। और यह वीडियो जो है हर एक एग्जाम के लिए, चाहे वह सिक्सटी सिक्स बी पी एस सी हो, आने वाले बिहार दरोगा मेंस हो या आने वाले आपका एनटीपीसी, रेलवे और सभी एग्जाम्स के लिए यह बहुत ही फ्रेंडली है, क्योंकि इनमें जो दिए गए हैं वह सभी पॉइंट वाइज और तथ्य वाइज बहुत ही अच्छे से समझाया गया है। बात करेंगे हम लोग राष्ट्रपति की, जिसमें पहला पॉइंट है राष्ट्रपति पद की अर्हता यानी कि क्वालिफिकेशन क्या है। राष्ट्रपति पद के लिए क्वालिफिकेशन अनुच्छेद अंठावन में दी गई है, जिसके अनुसार वह भारत का नागरिक हो, उसकी न्यूनतम आयु पैंतीस वर्ष हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता हो और किसी भी लाभ के पद पर न हो। आगे है भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार होता है। भारत में जो राष्ट्रपति का निर्वाचन है वह अप्रत्यक्ष मतदान से होती है, यानी अनुपातिक प्रतिनिधित्व से एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा।
वही आगे देखें, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कौन करता है? राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करता है राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, जो इलेक्टेड होते हैं, जो ये नहीं कि जो मनोनीत होते हैं वह सदस्य नहीं, सिर्फ इलेक्टेड सदस्य। आगे, भारत के राष्ट्रपति उम्मीदवार के प्रस्ताव का अनुसमर्थन कम से कम कितने सदस्यों द्वारा किया जा सकता है? राष्ट्रपति का जो प्रस्ताव है उसका अनुसमर्थन किया जा सकता है पचास निर्वाचकों द्वारा। आगे, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली द्वारा की जाती है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव कराया जाता है। आगे, राष्ट्रपति के निर्वाचन में किसी राज्य का मुख्यमंत्री किस स्थिति में मतदान करने के लिए पात्र नहीं होगा? किसी राज्य का मुख्यमंत्री जो है वह किस स्थिति में मतदान नहीं कर सकता है? तो वह राज्य विधानसभा में उच्च सदन का सदस्य, उच्च सदन यानी कि विधान परिषद का अगर वो सदस्य सदस्य है तो वह मतदान नहीं कर सकता है। आगे, कौन राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल का तो भाग है परंतु वह उसके महाभियोग में भाग नहीं लेता है? राष्ट्रपति के निर्वाचन में तो राज्य विधानसभाएं भाग लेती है, पर महाभियोग में सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा भाग लेती है, राज्य की विधानसभाएं भाग नहीं लेती है। आगे, संसद अथवा विधानसभा का कोई सदस्य निर्वाच राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है, परंतु उस पर क्या शर्तें हैं? शर्त यह है कि निर्वाचित होने के उपरांत उसे अपनी सदस्यता छोड़नी होगी। निर्वाचित होने के बाद उसे अपना सदस्यता छोड़नी पड़ती है। आगे, संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करती है। आगे पॉइंट है, राष्ट्रपति की मृत्यु, पदत्याग अथवा हटाए जाने पर पद की रिक्तियां को छह माह की समय सीमा के भीतर भरना होता है। आगे, भारत के राष्ट्रपति चुनाव में उत्पन्न विवाद का निपटारा कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। आगे, भारत के राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? वह है इम्पीचमेंट यानी महाभियोग के द्वारा। आगे, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के अधिकार किसे प्राप्त है? संसद को, महाभियोग के द्वारा। आगे, संघ की कार्यपालिका शक्तियां किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति में निहित है? संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है वह राष्ट्रपति में निहित होती है और इसका वर्णन है आर्टिकल 53 अनुच्छेद तिरपन में।
आगे अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किस सदन द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है? राष्ट्रपति पर महाभियोग का वर्णन अनुच्छेद इकसठ में है और यह प्रारंभ किया जा सकता है संसद के किसी भी सदन द्वारा, यानी राज्यसभा या लोकसभा कहीं भी। आगे है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पद के लिए पुनः निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है? पुनः निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है अनुच्छेद संतावन, आर्टिकल 57 में राष्ट्रपति पुनः निर्वाचित हो सकता है। आगे, राष्ट्रपति का कोई भी विषय पुनर्विचार के लिए मंत्रिपरिषद को वापस भेजने का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा प्रदान किया गया है? कोई भी विषय को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए भेज सकता है और यह अधिकार दिया गया चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा। आगे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी विधेयक पर अपनी स्वीकृति रोक सकते हैं? यह है अनुच्छेद 111। आगे, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कार्य के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है? यानी जब राष्ट्रपति कुछ आकस्मिकता यानी कि इमरजेंसी होती है तब राज्यपाल के कार्य के निर्वहन हेतु उपबंध करता है अनुच्छेद 160 में। यहाँ पर दिए गए हैं राष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद। बात करें तो पहला है अनुच्छेद बावन, राष्ट्रपति एक भारत का राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन, संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होगी। अनुच्छेद चौवन, राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल। अनुच्छेद पचपन, राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति। अनुच्छेद छप्पन, राष्ट्रपति की पदावधि। अनुच्छेद संतावन, पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता। अनुच्छेद अंठावन, राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं। अनुच्छेद उनसठ, राष्ट्रपति पद के लिए शर्त। अनुच्छेद साठ, राष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद इकसठ, राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया। अनुच्छेद बासठ, राष्ट्रपति का पद रिक्त होने की स्थिति में उसे भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्तियों को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि। अनुच्छेद बहत्तर, क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति। और अनुच्छेद तिहत्तर में कही गई है संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, अनुच्छेद तिहत्तर। आगे, राष्ट्रपति को मृत्युदंड के मामले में क्षमादान करने की शक्ति प्राप्त है, किंतु राज्यपाल के पास यह शक्ति नहीं है। राज्यपाल के पास मृत्युदंड को क्षमा करने की शक्ति नहीं है। आगे, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति को।
पॉइंट है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 143 राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श यानी कंसल्ट करने की शक्ति प्राप्त करता है, पर राष्ट्रपति वह परामर्श को मानने के लिए बाध्य नहीं होता है। आगे, राष्ट्रपति लोकसभा को कम कब भंग कर सकते हैं? जब केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा हो। आगे, लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन किसके द्वारा आहूत किया जाता है? लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन यह किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। आगे, भारत के राष्ट्रपति के किस एकमात्र मामले में जेबी बिट्टो की शक्ति का प्रयोग किया गया था? यह प्रयोग किया गया था जेबी बिट्टो भारत सरकार डाकघर संशोधन विधेयक उन्नीस सौ छियासी में। जब पोस्ट ऑफिस का विधेयक आ रहा था उन्नीस सौ छियासी में, तब जाकर के पहली बार जेबी बिट्टो का प्रयोग किया गया था। आगे, भारत का राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की चर्चा में भाग नहीं ले सकता। आगे, किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसे प्राप्त है? यह है राष्ट्रपति को। आगे है राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त अधिकारी, प्रधानमंत्री एवं केंद्र मंत्री, राज्यों के राज्यपाल, वित्त आयोग एवं राज्यसभा आयोग के अध्यक्ष, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के महान्यायवादी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य, मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्त, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य, संघ राज्यों क्षेत्रों के राज्यपाल अथवा प्रशासक और दिल्ली व पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का निर्वाचन नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ये सभी नियुक्तियां राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे, वर्तमान में राष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना है? पाँच लाख रुपया। यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी न हो, तब कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन होगा? अगर भारत का राष्ट्रपति का पद रिक्त हो और उसी समय उपराष्ट्रपति का भी न होना, तब कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। आगे, वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं, प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता, यह युक्ति किस पर लागू होती है? भारत के राष्ट्रपति पर। आगे, भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन बिहार का राज्यपाल रह चुका है? यह थे डॉक्टर जाकिर हुसैन और श्री रामनाथ कोविंद, जो कि वर्तमान राष्ट्रपति हैं। यह दोनों बिहार के राज्यपाल रह चुके हैं, डॉक्टर जाकिर हुसैन और रामनाथ कोविंद।
आगे पॉइंट है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करने वाले पदाधिकारी। सबसे पहले यूनियन मिनिस्टर, संघ के राज सॉरी मंत्री, फिर गवर्नर्स, राज्यों के राज्यपाल और अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। आगे एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है वह किस प्रक्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? अधिनियम बनने के लिए राष्ट्रपति का हस्ताक्षर होना जरूरी है। आगे जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित कर दिया जाए तो राष्ट्रपति को उस विधेयक पर अपनी अनुमति रोकने का अधिकार प्राप्त होता है। आगे निर्विरोध रूप से चुने गए भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। आगे भारत के राष्ट्रपतियों में से किनका संबंध ट्रेड यूनियन आंदोलन से रहा है? यह थे बीवी गिरी यानी बराह वेंकट गिरी। आगे भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार नहीं देता। राज्यों के मुख्यमंत्री का नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं, राज्यपाल द्वारा किया जाता है। आगे राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? पद ग्रहण के दिन से पाँच वर्ष तक। आगे भारत के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन की संज्ञा दी गई है? यह थे missile man doctor APJ Abdul Kalam. आगे भारत के मुख्य न्यायाधीशों में से किसने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने वाले मुख्य न्यायाधीश थे जस्टिस एम हिदायतुल्ला। आगे धन विधेयक मनी बिल को पुनर्विचार हेतु लौटाने का संवैधानिक विशेष अधिकार राष्ट्रपति के पास नहीं है। धन विधेयक को राष्ट्रपति के पास यह विशेष अधिकार प्राप्त नहीं है। आगे श्री रामनाथ कोविंद का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में कौन सा क्रम है? यह है चौदहवा। आगे वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? वित्त आयोग की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। आगे पॉइंट है राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने सबसे लंबी अवधि 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक तथा डॉक्टर जाकिर हुसैन ने कार्यकारी राष्ट्रपति छोड़कर सबसे कम अवधि यानी एक वर्ष ग्यारह दिन तक कार्य किया। यानी कि सबसे ज़्यादा लंबी अवधि तक राजेंद्र प्रसाद और डॉक्टर जाकिर हुसैन सबसे कम अवधि तक के राष्ट्रपति रहे। आगे राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान की शक्तियाँ। सबसे पहले जब दंड सेना न्यायालय द्वारा दिया गया हो, जब दंड संघीय विषय से संबंधित विधि के विरुद्ध अपराध के लिए दिया गया हो, या जब दंडादेश मृत्यु दंड हो, तब वह उसे क्षमादान की शक्ति उसे दी गई है। आगे राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग संसद द्वारा चलाई जाने वाली एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है।
आगे है हमारा सेकंड उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट। वाइस प्रेसिडेंट के बारे में अब जानेंगे। बात करें तो भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन-कौन सम्मिलित होते हैं। उपराष्ट्रपति में सम्मिलित होते हैं संसद के दोनों सदनों के सभी निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य। उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में संसद के जो दोनों सदन यानी लोकसभा और राज्यसभा, वहाँ के निर्वाचित एवं मनोनीत दोनों होते हैं, जबकि राष्ट्रपति में मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते थे। आगे भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने संबंधी प्रस्ताव संसद के किस सदन में लाया जा सकता है? उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए केवल राज्यसभा में प्रस्ताव लाया जाता है। आगे राष्ट्रपति के निर्वाचन के समान ही उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित सभी विवादों के समाधान का अधिकार उच्चतम न्यायालय को प्राप्त है तथा यह निर्णय अंतिम होता है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति। बात करें उपराष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद, अनुच्छेद है और विषय वस्तु दिए गए हैं। बात करें पहले अनुच्छेद तिरसठ की, तो भारत के लिए एक उपराष्ट्रपति का प्रावधान किया गया है अनुच्छेद तिरसठ। अनुच्छेद चौसठ उपराष्ट्रपति का राज्यसभा के पदेन सभापति। अनुच्छेद पैंसठ उपराष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्तियों अथवा उसके अनुपस्थिति में राष्ट्रपति के कर्तव्यों का निर्वहन। अनुच्छेद छियासठ उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। अनुच्छेद सड़सठ उसका कार्यकाल। अनुच्छेद अड़सठ उपराष्ट्रपति के पद की रिक्ति की पूर्ति के लिए चुनाव का समय निर्धारण तथा आकस्मिक रिक्तियों की पूर्ति के लिए चुने गए व्यक्ति का कार्यकाल। आगे 69 नंबर अनुच्छेद 69 उपराष्ट्रपति का शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद 70 अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कर्तव्य का निर्वहन और अनुच्छेद इकहत्तर उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी अथवा उससे संबंधित विषय। आगे यहाँ पर दिए गए हैं भारत के उपराष्ट्रपति, नाम दिए गए हैं क्रम वाइज और पदावधि। बात करें तो पहले उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक पद पे रहे। उसके बाद दूसरा उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक। तीसरा श्री वराहगिरी वेंकटगिरी, जिन्हें बीबी गिरी के नाम से भी जाना जाता है, इनकी पदावधि थी उन्नीस सौ सड़सठ से 1967 से 69 तक। चौथा श्री गोपाल स्वरूप पाठक, जो उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक। पांचवा उपराष्ट्रपति हुए बी डी जत्ती, जो उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्नासी तक। फिर आए न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्ला, जो कि उन्नीस सौ उन्नासी से उन्नीस सौ चौरासी तक रहे। फिर आए श्री आर वेंकटरमन, जो कि सातवें नंबर के उपराष्ट्रपति हुए, यह उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सत्तासी तक। फिर आए आठवां डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा उन्नीस सौ सत्तासी से उन्नीस सौ बानवे तक। नौवां नंबर श्री आर के नारायण उन्नीस सौ बानवे से संतानवे। दसवां श्री कृष्णकांत उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो तक। ग्यारहवां श्री भैरव सिंह शेखावत दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक और बारहवां डॉक्टर हामिद अंसारी दो हज़ार सात से दो हज़ार सत्रह तक। फिर अभी वर्तमान में चल रहे हैं तेरहवां एम वेंकैया नायडू, जिन्हें पूरा नाम श्री मुप्पा बारापू वेंकैया नायडू है और यह 2017 से अभी तक वर्तमान में है। आगे किस सदन की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उस सदन का सदस्य नहीं होता है? यह है राज्यसभा। आगे उपराष्ट्रपति की मृत्यु, सॉरी राष्ट्रपति की मृत्यु, त्यागपत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में राष्ट्रपति का पदभार सबसे पहले कौन ग्रहण करेगा? उपराष्ट्रपति। आगे भारत में उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित प्रावधान अमेरिका के संविधान से ली गई है। उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान हमने इससे पहले भी जाना था विदेशी स्रोत में, तो वह थे अमेरिका के संविधान से आया था। आगे राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति किसी भी निर्वाचन में राज्य अथवा संसद के किस सदन के भा, सदस्य भाग नहीं लेते। राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य और संसद के एक सदस्य जो है वह है राज्य विधान परिषद। राज्य विधान परिषद राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेता है। आगे भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके देता है? उपराष्ट्रपति को। अब यहाँ पर दिए गए हैं राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति पद की तुलना। बात करें पहला राष्ट्रपति की, तब राष्ट्रपति लोकसभा सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। राष्ट्रपति राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के साथ साथ दिल्ली एवं पुडुचेरी के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भी भाग होते हैं। वही राष्ट्रपति को पद से हटाए जाने की प्रक्रिया महाभियोग किसी भी सदन में प्रारंभ की जा सकती है, सदन यानी लोकसभा या राज्यसभा में। अब उपराष्ट्रपति की बात करें वाइस प्रेसिडेंट की, तो यह राज्यसभा सदस्य बनने की योग्यता रखता हो। उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य मनोनीत एवं निर्वाचित, यह ध्यान रखना, उपराष्ट्रपति में मनोनीत एवं निर्वाचित, जबकि राष्ट्रपति में सिर्फ निर्वाचित सदस्य होते हैं। और उपराष्ट्रपति में राज्य के विधान मंडल के सदस्य शामिल नहीं होते हैं। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने वाला प्रस्ताव केवल राज्यसभा में प्रस्तुत की जाती है, जबकि राष्ट्रपति के लिए संसद के किसी भी सदन में। आगे उपराष्ट्रपति का वेतन भारत की संचित नीति कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया द्वारा भारित होता है।
आगे आगे है हमारा चैप्टर केंद्रीय मंत्रिपरिषद, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करते रहेंगे और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वह सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे। बात करें यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की, तो यह पहला पॉइंट देखें, केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? केंद्र सरकार का प्रमुख होता है प्रधानमंत्री। आगे, प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा। आगे, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष होना चाहिए? 25 वर्ष। आगे पॉइंट है, यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य है तो वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में मत नहीं दे सकेंगे। यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, अगर प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन यानी कि राज्यसभा का सदस्य है और जब उस पर अविश्वास प्रस्ताव आती है तो वह अपने पक्ष में मत नहीं दे सकता। अगर प्रधानमंत्री निम्न सदन का सदस्य होता है और अविश्वास प्रस्ताव लाई जाती है तो वह मत देने का हकदार रखता है। आगे, संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके अधीन होती है? वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री के अधीन होती है। आगे, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए लोकसभा सदस्यों की न्यूनतम कितनी संख्या होनी चाहिए? लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित करने के लिए लोकसभा सदस्यों की न्यूनतम संख्या 50 होनी चाहिए। आगे, भारत का प्रधानमंत्री सामान्यतः किस सदन का सदस्य होता है? लोकसभा का। राज्यसभा का सदस्य भी प्रधानमंत्री बन सकता है, जैसे कि मनमोहन सिंह जो थे वह राज्यसभा से ही थे। आगे, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 75 प्रधानमंत्री एवं अन्य मंत्रियों की नियुक्ति मंत्रिपरिषद के आकार एवं उत्तरदायित्व का निर्धारण करता है। यह सभी वर्णन है अनुच्छेद 75 में। आगे, मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सहित लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15%, लोकसभा के सदस्यों की कुल सदस्यों की 15% से अधिक नहीं होगी। यह प्रावधान किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? यह प्रावधान किया गया था 2003 का इक्यावनवां संविधान संशोधन, 91 नंबर संशोधन में यह वर्णन की गई कि लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या प्रधानमंत्री सहित 15% होंगे।
आगे, संसद का सदस्य नहीं होने पर कोई व्यक्ति अधिकतम कितने माह तक केंद्रीय मंत्री रह सकता है? अधिकतम छह माह तक वह अपने पद पर रह सकता है। छह माह के अंदर उसे किसी भी राज्य से या किसी भी सीट से उसे संसद का सदस्य बनना जरूरी है। आगे, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? मंत्रिपरिषद जो है वह संसद के प्रति उत्तरदायी है। आगे, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े? यह वर्णन है अनुच्छेद दो सौ सत्तावन। कही गई है कि वह प्रावधान जहां प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति पर कोई भी प्रतिकूल प्रभाव न पड़े, अनुच्छेद दो सौ सत्तावन। आगे, लाभ के पद यानी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का निर्धारण संसद एवं राज्य विधानमंडल द्वारा किया जाता है। आगे, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन कार्य करती है? यह है विधायिका के अधीन। आगे, नेहरू की कैबिनेट में पहले गृह मंत्री तथा बाद में रक्षा मंत्री कौन बने? नेहरू का जो कैबिनेट मंत्री था उसमें पहला गृह मंत्री और बाद में रक्षा मंत्री बनाए गए थे कैलाश नाथ काटजू। आगे, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री श्री आर के शनमुखम चेट्टी थे। आगे, भारत के किस प्रधानमंत्री का विदेश में आकस्मिक निधि निधन हुआ था? यह थे लाल बहादुर शास्त्री। आगे, अपने प्रधानमंत्रित्व काल में कौन सा नेता एक बार भी संसद में उपस्थित नहीं हुआ? यह था चौधरी चरण सिंह। चौधरी चरण सिंह जो थे, इनके समय में जब ये प्रधानमंत्री बने थे उस समय संसद का कोई भी सत्र नहीं हुई थी, क्योंकि जिस समय वह बने उसके बाद संसद का सत्र अगले छः महीने बाद होने वाली थी और उससे पहले ही वह हट गए थे। आगे, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया? मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग आर्टिकल 352 का 3 में। आगे पॉइंट है, श्वेत पत्र व्हाइट पेपर भारत से संबंधित आधिकारिक दस्तावेज है। आगे, संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसके प्रतिवेदन पर आधारित था? संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन जो है यह गोपाल स्वामी अयंगर द्वारा की गई है।
आगे मंत्रिपरिषद तथा मंत्रिमंडल में अंतर। मंत्रिपरिषद जिसे काउंसिल कहा जाता है और मंत्रिमंडल जिसे कैबिनेट कहा जाता है। बात करेंगे एक एक करके। पहले जानते हैं काउंसिल मंत्री परिषद की। तो मंत्रिपरिषद में कैबिनेट मंत्री, कैबिनेट स्तर के मंत्री, राज्य स्तर के मंत्री एवं उप मंत्री शामिल होते हैं काउंसिल में। काउंसिल यह एक संवैधानिक निकाय है जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर व पचहत्तर में किया गया है मंत्रिपरिषद का। और सैद्धांतिक रूप से मंत्रिपरिषद को संघ की समस्त कार्यपालिका शक्तियां प्राप्त है, परंतु मंत्रिमंडल द्वारा इसके कार्यों का निर्धारण किया जाता है। आगे मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए नीतिगत निर्णयों का क्रियान्वयन मंत्रिपरिषद द्वारा ही किया जाता है। अब बात करें कैबिनेट की यानी मंत्रिमंडल की, तो इसमें केवल कैबिनेट स्तर के मंत्री ही शामिल होते हैं और इसका चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा अनुच्छेद 352 में मंत्रिमंडल शब्द को जोड़ा गया। मंत्रिमंडल शब्द चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में जोड़ी गई और जो संविधान के मूल पाठ में नहीं था। संविधान जब लागू हुआ था उस समय मंत्रिमंडल शब्द का वर्णन नहीं था। आगे व्यवहारिक रूप से मंत्रिमंडल सदैव मंत्री परिषद की शक्तियों का ही प्रयोग करता है और मंत्रियों के कार्यों का निर्धारण करता है। नीतिगत निर्णयों को क्रियान्वित करने के लिए यह मंत्रिपरिषद को निर्देश देता है तथा निर्णयों के क्रियान्वयन की निगरानी भी करता है। यह कार्य होता है मंत्रिमंडल की। आगे मंत्रिपरिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अब आगे अगला चैप्टर है अपना महान्यायवादी तथा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, attorney general and comptroller and auditor general, जिसे सीएजी के नाम से जाना जाता है। CAG comptroller and auditor general. बात करें तो भारत के तीन विधि अधिकारी होते हैं। भारत के तीन विधि अधिकारी, भारत का महान्यायवादी जिसे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कहा जाता है, दूसरा भारत का महाधिवक्ता सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया और भारत के अपर महाधिवक्ता additional solicitor general of India. यह तीन भारत के तीन विधि अधिकारी हैं। आगे भारत का प्रथम महान्यायवादी कौन था? भारत का प्रथम अटॉर्नी जनरल था एस एम सी सीतलवाड़।
आगे, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? यह महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल। आगे, भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? भारत का महान्यायवादी यानी attorney general of India Bharat का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। आगे, भारत का महान्यायवादी किसका विधि सलाहकार होता है? भारत का जो महान्यायवादी है वह सलाहकार होता है भारत सरकार का। बात करें राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी को सौंपे गए कार्य। पहला है भारत सरकार से संबंधित मामले को लेकर उच्चतम न्यायालय में भारत सरकार की ओर से पेश होना। दूसरा पॉइंट, संविधान के अनुच्छेद 143 के अंतर्गत राष्ट्रपति की ओर से उच्चतम न्यायालय में भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करना। और तीसरा पॉइंट है सरकार से संबंधित किसी भी मामले में उच्च न्यायालय में सुनवाई का अधिकार। आगे अनुच्छेद छिहत्तर चार के अनुसार महान्यायवादी किसके प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा? महान्यायवादी जो है यह पद धारण करता है राष्ट्रपति के अनुसार, और राष्ट्रपति के अनुसार जो है वह अनुच्छेद छिहत्तर चार में। आगे पॉइंट है भारत के महान्यायवादी को संसद के दोनों सदनों में बोलने, कार्यवाहियों में सम्मिलित होने, किसी भी संसदीय कमेटी का सदस्य होने का अधिकार है, परंतु वोट देने का अधिकार नहीं है। आगे सॉलिसिटर जनरल कौन होता है? सॉलिसिटर जनरल जो है यह महान्यायवादी का अधीनस्थ होती है। आगे भारत में वर्तमान महान्यायवादी कौन है? यह है के के वेणुगोपाल। आगे पॉइंट है महान्यायवादी का पद संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत एक संवैधानिक पद है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है महान्यायवादी पद, जबकि महाधिवक्ता का पद संवैधानिक न होकर वह वैधानिक यानी स्टैट्यूटरी पोस्ट है। ध्यान रखना है महान्यायवादी कॉन्स्टिट्यूशनल है जबकि महाधिवक्ता स्टैट्यूटरी है। आगे भारत के प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन था? प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक थे वह था बी नरहरि राव, जो कि सी ए जी, सी ए जी जो था वह वीर हरि नरहरि था, जबकि प्रथम महान्यायवादी एम सी सीतलवाड़। आगे राज्य सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? कानूनी विषय पर परामर्श एडवोकेट जनरल यानी महाधिवक्ता देती है। आगे संसद की लोक सेवा समिति पब्लिक सर्विस कमेटी की बैठक में कौन उपस्थित रहता है? लोक सेवा समिति में उपस्थित रहता है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सी ए जी, कैग जिसे बोलते हैं।
आगे पॉइंट है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक भारतीय संविधान के अंतर्गत सर्वप्रमुख अधिकारी होगा। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था में भारत सरकार के वित्तीय रक्षकों में से एक होगा। इन वित्तीय रक्षकों में उच्चतम न्यायालय, निर्वाचन आयोग एवं संघ लोक सेवा आयोग सम्मिलित है। आगे भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी के पद का सृजन किसके द्वारा किया गया है? सीएजी का जो पद का सृजन है वह संविधान कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा की गई है। आगे भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? भारत का नियंत्रक का एवं महालेखा परीक्षक का जो टेन्योर होता है वह छः वर्ष की होती है। आगे भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसका मार्गदर्शन होता है, मार्गदर्शक होता है? लोक लेखा समिति का। आगे पॉइंट है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को लोकनिधि का मुख्य अभिभावक यानी chief guardian of the public purse कहा जाता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। आगे राज्य एवं केंद्र सरकारों के सभी खर्चों की वित्तीय जांच कौन करता है? यह करता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। आगे नियंत्रक एवं महालेखाकार के पेंशन व भत्ते किस पर भारित होते हैं? यह है भारत की संचित निधि पर। आगे पॉइंट है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित अनुच्छेद। इससे संबंधित अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद और संबंध विषय दिए गए हैं। बात करें नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित अनुच्छेद 148 की, तो इसमें भारत के नियंत्रक एवं महापरीक्षक की नियुक्ति एवं पदमुक्ति का वर्णन है। अनुच्छेद एक सौ उनचास वन फोर नाइन में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कार्य एवं शक्ति। वही अनुच्छेद 150 संघ एवं राज्यों के लेखा प्रारूपों के संबंध में राष्ट्रपति को सलाह और अनुच्छेद एक सौ इक्यावन अंकेक्षण प्रतिवेदन यानी कि रिपोर्ट करने का अधिकार। आगे नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अवकाश प्राप्ति के पश्चात कोई भी सरकारी पद धारण नहीं कर सकता। अगला चैप्टर है हमारा संसद, यानी कि अब बात करेंगे हम लोग पार्लियामेंट, जहां पर कानून बनाई और बिगाड़ी जाती है, वहां पर चलेंगे हम लोग संसद में। इससे पहले आप लोग जो नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करेंगे जिस और बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे समय समय पर आने वाली नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर करेंगे।
बात करें अब संसद की, तो पहला पॉइंट है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक यानी मनी बिल को परिभाषित किया गया है। मनी बिल धन विधेयक का वर्णन अनुच्छेद 110 में की गई है। आगे लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र रेजिग्नेशन लेटर किसे सौंपता है? लोकसभा का उपाध्यक्ष को। आगे संविधान के अनुच्छेद बेरासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस वर्ष की जनगणना के आधार पर किया गया है? अनुच्छेद बेरासी में कहा गया है लोकसभा की सीटों का राज्यों में जो आवंटन की गई है वह किस वर्ष की जनगणना आधार है, वह वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर की। आगे भारत में लोकसभा का अध्यक्ष स्पीकर लोकसभा सदस्यों में से ही चयनित किया जाता है। आगे राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद आता है? राज्यसभा की जो एकांतिक शक्ति है उस वह है अनुच्छेद दो सौ उनचास। आगे संविधान की चौथी अनुसूची, संविधान की चौथी अनुसूची की इस प्रकार के प्रावधान है। संविधान के चौथी अनुसूची में राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से संबंधित है। आगे लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? लोकसभा में वर्तमान में सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन हो सकती है और यह वर्तमान 2026 तक ऐसा ही रहेगा। 2026 तक यह इतना ही रहेगा, उसके बाद संशोधन की जाएगी। आगे भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को कौन सा एक प्रावधान निर्धारित करता है? वह है अनुच्छेद 105। पॉइंट है लोकसभा और राज्यसभा की गणपूर्ति सदन की कुल सदस्य संख्या के एक बटा दस संख्या में होती है। आगे राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? वह है तीस वर्ष। आगे राज्यसभा की अधिकतम निर्धारित संख्या कितनी है? राज्यसभा का निर्धारित सदस्य संख्या 250। आगे संसद के किस सदन का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? राज्यसभा। आगे भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौताओं को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करती है? अंतर्राष्ट्रीय समझौता करने के लिए अनुच्छेद दो सौ तिरपन। आगे भारतीय संसद में राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन यानी लोकसभा एवं राज्यसभा सम्मिलित होते हैं। आगे लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन सन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है और यह निर्धारक किस वर्ष तक यथावत रहेगा? यह 2026 तक रहेगा, जिसका आधार जनसंख्या आधार है उन्नीस सौ इकहत्तर की।
आगे यहाँ पर दिए गए हैं संसद से संबंधित अनुच्छेद। संसद से संबंधित अनुच्छेद की बात करें, अनुच्छेद और उससे संबंधित विषय वस्तु की, तो पहला अनुच्छेद है 79। 79 में संसद का गठन, अनुच्छेद 80 राज्यसभा की संरचना, अनुच्छेद 81 लोकसभा की संरचना, अनुच्छेद 82 प्रत्येक जनगणना के पश्चात पुनः समायोजन, अनुच्छेद 83 संसद के सदनों की अवधि, अनुच्छेद 84 संसद की सदस्य सदस्यता के लिए अर्हताएं, अनुच्छेद 85 संसद के सत्र, सत्रावसान एवं विघटन, अनुच्छेद 86 राष्ट्रपति का सदनों को संबोधित तथा संदेश देने का अधिकार, अनुच्छेद 87 राष्ट्रपति का विशेष संबोधन यानी अभिभाषण, अनुच्छेद 88 सदनों के संबंध में मंत्रियों और महान्यायवादी के अधिकार, अनुच्छेद 89 राज्यसभा का सभापति एवं उपसभापति, अनुच्छेद 90 राज्यसभा के उपसभापति के पद की रिक्ति, त्यागपत्र तथा पद से हटाया जाना, अनुच्छेद 91 सभापति के कर्तव्यों के निर्वहन अथवा सभापति के रूप में कार्य करने के उपसभापति अथवा अन्य व्यक्ति की शक्ति। आगे अनुच्छेद 92 जब राज्यसभा के सभापति अथवा उपसभापति को पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो तब उसका पीठासीन न होना। आगे 93 लोकसभा का अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष। लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का वर्णन अनुच्छेद 93 में की गई है। आगे अनुच्छेद 94 लोकसभा अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष पद की रिक्ति, त्यागपत्र तथा पद से हटाया जाना। अनुच्छेद 95 लोकसभा उपाध्यक्ष अथवा किसी अन्य व्यक्तियों का लोकसभा अध्यक्ष के कर्तव्यों के निर्वहन की शक्ति। अनुच्छेद 96 जब लोकसभा अध्यक्ष अथवा उपाध्यक्ष को पद से हटाने का संकल्पना विचाराधीन हो तब उसका पीठासीन न होना। अनुच्छेद 97 सभापति व उपसभापति तथा अध्यक्ष व उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते। अनुच्छेद 98 संसद का सचिवालय। अनुच्छेद 99 सदस्यों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अनुच्छेद 100 दोनों सदनों में मतदान, रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्य करने की शक्ति तथा गणपूर्ति। आगे अनुच्छेद 101 स्थानों का रिक्त होना। आगे अनुच्छेद 102 संसद की सदस्यता के लिए निर्हताएं। अनुच्छेद 103 सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित प्रश्नों पर निर्णय। आगे अनुच्छेद 104 अनुच्छेद 99 के अंतर्गत शपथ लेने या प्रतिज्ञान करने से पहले आहत न होते हुए भी अथवा निर्हरित किए जाने पर भी सदन में बैठने तथा मतदान करने पर दंड।
आगे भारतीय चुनाव आयोग यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया संसद तथा विधानमंडल दोनों के चुनाव के लिए उत्तरदायी है। यह जो है ईसीआई जो संसद और विधानमंडल के चुनाव के लिए उत्तरदायी होता है। आगे है लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 किस संविधान संशोधन द्वारा कर दी गई? इकतीसवां संविधान संशोधन द्वारा। आगे लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने के पहले किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? प्रधानमंत्री की अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा। आगे किस राज्य में लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों यानी शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए सर्वाधिक सीटें आरक्षित है? अनुसूचित जनजाति के लिए मध्य प्रदेश में कुल छह सीटें लोकसभा में आरक्षित है। आगे लोकसभा का कार्यकाल आपातकाल की घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। आगे लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय सदस्य कौन मनोनीत करता है? भारत का राष्ट्रपति। आगे लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई है? लोकसभा में निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष। आगे लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? 545। आगे लोकसभा व राज्यसभा के सर्वाधिक प्रतिनिधि भारत के किस राज्य में से आते हैं? सर्वाधिक प्रतिनिधि उत्तर प्रदेश में। यहाँ बता दूं 545 जो है वह वर्तमान सदस्य है, जबकि टोटल जो होती है पाँच सौ बावन होती है। आगे उत्तर प्रदेश के पश्चात लोकसभा में सर्वाधिक सीटें किस राज्य की है? वह है महाराष्ट्र से 48। आगे राज्यसभा एक सदस्य अस्थायी सदन है क्योंकि इसे विघटित या समाप्त नहीं किया जा सकता। आगे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? यह है लद्दाख का। आगे भारत की संचित निधि पर भारित व्यय, भारत की जो संचित निधि होती है वहां से तो राष्ट्रपति के वेतन, भत्ते एवं उनसे संबंधित अन्य व्यय। राज्यसभा के उप सभापति, उपसभापति, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन तथा भत्ते, ऐसे ऋण या भार जिनका दायित्व भारत सरकार पर है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन, भत्ते एवं पेंशन तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वेतन, भत्ता एवं पेंशन। ऐसे अन्य व्यय जो संविधान अथवा संसद द्वारा निर्मित किसी विधि द्वारा इस संबंध में भारित घोषित किया जाए। ये था भारत की संचित निधि पर भारित व्यय, यानी जिससे उनकी पेमेंट पेंशन दी जाती है।
आगे, परिसीमन के पश्चात उत्तर प्रदेश के मतदाताओं की संख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? उत्तर प्रदेश में लोकसभा सबसे बड़ा क्षेत्र वह है उन्नाव। लोकसभा का पहला आम चुनाव किस वर्ष हुआ था? लोकसभा का पहला आम चुनाव 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन के मध्य हुई थी। आगे पॉइंट है, यदि लोकसभा के सभी सदस्य बहुमत के संकल्प पारित कर दे तो लोकसभा अध्यक्ष को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व उसके पद से हटाया जा सकता है। आगे, एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? दो सत्र, जो कि छः महीने के अंतर पर होती है। आगे, लोकसभा में बिहार 40 सीटें जो है को आवंटित सीटें किन दो राज्यों को आवंटित सीटों के योगदान के बराबर है? यह है छत्तीसगढ़ तथा मध्य प्रदेश के बराबर बिहार का सीटें हैं। आगे, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? राज्यसभा का सदस्य कार्यकाल छः वर्ष का। आगे, pro tem speaker pro tem speaker की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है तथा उसका कर्तव्य नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों को शपथ दिलाना होता है। आगे, लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर अपने निर्णायक मत का प्रयोग कब करता है? यह करता है किसी विधेयक या प्रस्ताव के पक्ष एवं विपक्ष के बराबर मत होने की स्थिति में। आगे, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जी बी मावलंकर। आगे, लोक लेखा समिति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की जांच करती है तथा उस पर अंतिम रिपोर्ट तैयार करके संसद के पटल पर रखती है। यहाँ पर जो लोक लेखा समिति और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की जांच करने के बाद अंतिम रिपोर्ट जो है वह संसद के पास रखता है। आगे, प्राकलन समिति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? प्राकलन समिति का कार्यकाल कुल एक वर्ष की होती है। राज्यसभा के सदस्य किन किसके द्वारा चुने जाते हैं? यह राज्यों की विधानसभाओं द्वारा। आगे, विशेषाधिकार समिति में दोनों सदनों में कुल कितने सदस्य होते हैं? कुल 25 सदस्य, जिनमें लोकसभा से 15 और राज्यसभा से 10 सदस्य विशेषाधिकार समिति में होते हैं। आगे पॉइंट है, संसद में सरकारी विधेयक यानी गवर्नमेंट बिल मंत्री द्वारा, जबकि गैर सरकारी विधेयक नॉन गवर्नमेंट बिल मंत्री के अतिरिक्त किसी भी सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। आगे, प्रत्येक वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं होता है, किंतु प्रत्येक धन विधेयक वित्त विधेयक होते हैं। प्रत्येक धन विधेयक जो है वह वित्त विधेयक होती है, जबकि वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं होती।
आगे, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? बारह। राज्यसभा के लिए नामांकित होने वाली प्रथम अभिनेत्री कौन थी? नरगिस दत्त, जो कि वर्ष उन्नीस सौ छियासी, अस्सी से छियासी के बीच में थी। आगे, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? मीरा कुमार, चार जून 2009 से चार जून 2014 के बीच में। आगे पॉइंट, राज्य विधानसभा में कोई भी धन विधेयक राज्य के राज्यपाल की संस्तुति के बिना या अनुमति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। आगे, वे प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया था? प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जिनके ऊपर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया वह थे जी वी मावलंकर। आगे, लोकसभा का सचिवालय किसके नियंत्रण में होता है? लोकसभा अध्यक्ष के। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सर्वोच्च है? वह है संविधान। आगे, भारत की संचित निधि पर कौन सा व्यय भारित नहीं होता? भारत के प्रधानमंत्री के वेतन और भत्ते संचित निधि से नहीं दिए जाते। आगे, धन विधेयक संसद के किस सदन में पुनः स्थापित यानी इंट्रोड्यूस्ड किया जाता है? केवल लोकसभा में धन विधेयक को। आगे, धन विधेयक राज्य विधानमंडल के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है? केवल विधानसभा में। बजट की रूपरेखा किस विभाग के द्वारा तैयार की जाती है? यह तैयार किया जाता है आर्थिक कार्य विभाग द्वारा। आगे, करों और सरकारी कामकाजों के निर्वाह में हुई अन्य प्राप्तियों से संघीय सरकार को प्राप्त होने वाला राजस्व किस निधि में जमा होती है? यानी कर और सरकारी कामकाज से जो व्यय होती है वह भारत की संचित निधि में जमा होती है। आगे, आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष संसद में कब प्रस्तुत किया जाता है? आर्थिक सर्वेक्षण को आगामी वर्ष के बजट के प्रस्तुतिकरण से पूर्व। आगे, कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। आगे, भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए संसद का अनुमोदन अनिवार्य है। आगे, लेखानुदान वोट ऑन अकाउंट संघ सरकार को किस प्रकार की अनुमति प्रदान करता है? लेखा अनुदान जो है वह संघ सरकार को निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने की अनुमति देती है। यानी भारतीय संचित निधि से संघ सरकार कब निकालती है, किसके अनुमोदन पर, तो वह है लेखानुदान के कहने पर।
आगे यहाँ पर दिए गए हैं साधारण विधेयक एवं धन विधेयक में तुलना। बात करें अगर साधारण विधेयक यानी ऑर्डिनरी बिल और धन विधेयक यानी मनी बिल। बात करें पहला पॉइंट तो साधारण विधेयक इसे लोकसभा या राज्यसभा में कहीं भी प्रस्तावित किया जा सकता है, जबकि धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तावित की जाती है। दूसरा पॉइंट, साधारण विधेयक मंत्री अथवा गैर सरकारी सदस्य दोनों द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है, जबकि धन विधेयक केवल सरकार के किसी मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। तीसरा पॉइंट, साधारण विधेयक सदन में प्रस्तुत करने से पूर्व राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक नहीं है, जबकि धन विधेयक सदन में राष्ट्रपति की संस्तुति से ही पूरा स्थापित यानी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। चौथा पॉइंट, साधारण विधेयक राज्यसभा द्वारा संशोधित या अस्वीकृत किया जा सकता है, जबकि धन विधेयक राज्यसभा द्वारा संशोधित या स्वीकृत नहीं किया जा सकता। आगे पांचवा पॉइंट, साधारण विधेयक राज्यसभा अधिकतम छह माह के लिए रोक सकती है। ध्यान रखना है, साधारण विधेयक को राज्यसभा छह माह तक के लिए रोक सकती है और जबकि धन विधेयक राज्यसभा अधिकतम चौदह दिनों के लिए रोक सकती है। आगे छठा पॉइंट, साधारण विधेयक राज्यसभा में भेजने के लिए लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा प्रमाणित किए जाने की आवश्यकता नहीं होती, जबकि लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा धन विधेयक के रूप में प्रमाणित किए जाने की आवश्यकता होती है। सातवां पॉइंट, साधारण विधेयक दोनों सदनों में असहमति की स्थिति में राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकते हैं। इसे दोनों सदनों में पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए भेजा जाता है, जबकि धन विधेयक इसमें दोनों सदनों के बीच असहमति का कोई अवसर ही नहीं होता है, इसलिए संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है। इसे केवल लोकसभा के से पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए भेजा जाता है धन विधेयक को। आगे आठवां पॉइंट, साधारण विधेयक लोकसभा में अस्वीकृत होने पर राज्य अस्वीकृत होने पर सरकार को त्याग पत्र देना पड़ सकता है यदि इसे मंत्री ने प्रस्तुत किया हो। यानी कि अगर साधारण विधेयक लोकसभा में अस्वीकृत हो जाए तो सरकार को त्याग पत्र देना पड़ता है अगर उसे प्रस्तुत करने वाला कोई मंत्री हो। आगे वही जब धन विधेयक लोकसभा में अस्वीकृत होने पर राज्य सरकार को त्याग सॉरी सरकार को त्याग पत्र देना पड़ता है। आगे नौवां पॉइंट, साधारण विधेयक राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत या अस्वीकृत किया जा सकता है अथवा पुनर्विचार के लिए भेजा जा सकता है, जबकि धन विधेयक को राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत या अस्वीकृत किया जा सकता है परंतु पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाया जा सकता।
आगे धन विधेयक एवं संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती, यानी धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में दोनों की संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जाती है। आगे प्राकलन समिति यानी एस्टिमेट्स कमेटी संसद के किस सदन के सदस्यों से गठित की जाती है? प्राकलन समिति में लोकसभा के सदस्य द्वारा गठन होता है। आगे कोई भी कानूनी विधेयक लीगल बिल संसद के किसी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, संसद के किसी भी सदन में कानूनी विधेयक जो है यह संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। आगे पॉइंट है, भारतीय संविधान के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक साधारण विधेयक तथा वित्त विधेयक दोनों के संबंध में हो सकती है। आगे संसद के दो सत्रों के मध्य अधिकाधिक अंतराल कितना होना चाहिए? छह महीने का। आगे आकस्मिक निधि यानी कॉन्टिजेंसी फंड को राष्ट्रपति कैसे व्यय करते हैं? बिना संसदीय स्वीकृति के। आगे लोकसभा में विधेयक पर आम बहस किस वाचन में होती है? द्विवाचन में। आगे कटौती प्रस्ताव यानी कट मोशन को और किस नाम अन्य नाम से जाना जाता है? कटौती प्रस्ताव को समापन प्रस्ताव यानी क्लोजर मोशन भी कहा जाता है। आगे यदि कोई धन विधेयक लोकसभा द्वारा स्वीकृत कर दिया जाए तो राज्यसभा इसे अधिक से अधिक कितने दिनों तक रोक सकती है? चौदह दिन तक। आगे पॉइंट है, यदि वार्षिक संघीय बजट यूनियन बजट लोकसभा द्वारा पारित न हो तो प्रधानमंत्री अपनी मंत्रिपरिषद सहित त्यागपत्र दे देता है। आगे लोकसभा तथा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। आगे संसद की किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता? प्राकलन समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होती है। आगे अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई भी कानून बना सकती है बिना किसी राज्य की सहमति से। आगे पॉइंट है, संसद की लोक लेखा समिति का प्रमुख कार्य शासन के वित्तीय लेखा एवं विनियमन तथा नियंत्रक महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट का परीक्षण करना है। समझेंगे इसे, संसद की जो लोक लेखा समिति है इसका प्रमुख कार्य होता है शासन के वित्तीय लेखा एवं विनिमय तथा नियंत्रक महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट का परीक्षण यानी जांच करने का कार्य लोक लेखा समिति करती है।
आगे, भारतीय संसद किसके माध्यम से प्रशासन पर नियंत्रित करती है? संसदीय समितियों के माध्यम से। आगे पॉइंट है, वर्तमान में राज्यसभा में 245 सदस्य हैं, जिनमें से दो सौ उनतीस सदस्य राज्यों से एवं चार सदस्य संघ राज्य क्षेत्रों से चुनकर आते हैं तथा 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। आगे, सरकार द्वारा लोकसभा में अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए कौन सा प्रस्ताव रखा जाता है? अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए कॉन्फिडेंस मोशन यानी विश्वास प्रस्ताव लाई जाती है। आगे, भारतीय संसद के दोनों सदनों की प्रथम संयुक्त बैठक किस विधेयक पर हुई थी? जब भारत की दोनों संयुक्त बैठक हुई थी वह पहला था दहेज उन्मूलन विधेयक, डॉरी एबोलिशन बिल वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में। आगे, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करती है? लोकसभा अध्यक्ष को। आगे, संसद में लोक लेखा समिति पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। आगे पॉइंट है, संसद या विधानसभा के किसी भी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह सदन को सूचित किए बिना लगातार साठ दिन तक अनुपस्थित हो। लगातार साठ दिन तक, ना कि अगर दो महीने और साठ दिन दोनों मिले आपको तब साठ दिन लगाना है, क्योंकि दो महीने में कभी-कभी कुछ महीने अट्ठाईस दिनों की होती है तो कुछ इकतीस दिनों की होती है, तो कुछ तीस भी होती है, तो कुछ उनतीस भी होती है। यानी कि इस प्रकार साठ दिन को हम महीनों में नहीं काउंट कर सकते। अगर आपको ऑप्शन में महीने दिन ना दिखे तब आप साठ दो महीने कर सकते हैं। अगर महीने भी हो और दिन हो साठ दिन तब आप साठ दिन चूज करेंगे। आगे, संसद राज्य सूची के किसी विषय पर कानून कब बना सकती है? यदि राज्यसभा ऐसा संकल्प पारित करती है तब। आगे, किसी मंत्री के विरुद्ध विशेषाधिकार प्रस्ताव कब लाया जाता है? प्रिविलेज मोशन लाया जाता है जब वह मंत्री किसी मामले के तथ्यों को रोकता है या तथ्यों का गलत वर्णन देता है। आगे, संसद द्वारा वर्ष अठारह सौ नवासी यानी 1989 में निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की आयु कितनी है? 18 वर्ष। एक नागरिक वयस्क कहलाता है 18 वर्ष में। यह कानून बनाई गई थी वर्ष उन्नीस सौ नवासी में। लोकसभा में शून्य काल की अवधि अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? एक घंटा।
आगे पॉइंट है संसद में स्थगन प्रस्ताव एडजॉर्नमेंट मोशन लाने का उद्देश्य सार्वजनिक महत्व के अति आवश्यक मुद्दों पर बहस करना है। आगे भारतीय संसद की संप्रभुता किसके द्वारा संबंधित प्रतिबंधित है? न्यायिक समीक्षा से। आगे यदि संसदीय व्यवस्था में शून्य काल यानी जीरो आवर किस देश की देन है? संसदीय व्यवस्था में जीरो आवर की देन भारत की है। आगे सदन की कार्यवाही का प्रथम घंटा क्या कहलाता है? क्वेश्चन आवर, प्रश्नकाल। आगे लोक लेखा समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं, जिनमें 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से लिए जाते हैं। अब आगे चैप्टर है सर्वोच्च न्यायालय, यानी कि अब हम लोग जानेंगे सर्वोच्च न्यायालय के बारे में, सुप्रीम कोर्ट के बारे में। चलिए बात करेंगे तो पहला पॉइंट है उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? उच्चतम न्यायालय के जो अधिकार क्षेत्र है या बढ़ाने का अधिकार होता है संसद के पास। आगे भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट है, इसकी स्थापना 1950 28 जनवरी को की गई थी। आगे भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। आगे सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित कुल कितने न्यायाधीश हो सकते हैं? मुख्य न्यायाधीश सहित कुल न्यायाधीशों की संख्या सुप्रीम कोर्ट में है चौंतीस। अगर बोले सिर्फ अन्य न्यायाधीश तो कुल तैंतीस। आगे पॉइंट है दूरसंचार विवाद निपटान एवं अपीलीय अधिकरण यानी कि telecom dispute settlement and appellate tribunal यानी टीडीएसटी के निर्णय को केवल सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी सक, जा सकती है। आगे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन का निर्धारण की जाती है संसद के द्वारा। आगे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा। आगे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसे प्राप्त है? वृद्धि करने की शक्ति यह प्राप्त है संसद को। आगे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश किस प्रक्रिया के द्वारा हटाए जा सकते हैं? उच्चतम न्यायालय का जो न्यायाधीश है यह राष्ट्रपति के संसद की अनुशंसा पर हटाया जा सकता है। आगे पॉइंट सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकते हैं। आगे सामान्यतः उच्चतम न्यायालय सभी मामलों की सुनवाई नई दिल्ली में करता है, परंतु किस किसके अनुमोदन से यह वह किसी अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है।
यह अनुमोदन दी जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। आगे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट की आयु कितनी है? कुल पैंसठ वर्ष। आगे भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय अधिक क्षेत्राधिकार से संबंधित है? अनुच्छेद जो कि संवैधानिक विवाद होने पर सर्वोच्च न्यायालय के अपीलेट जुरिडिक्शन में है वह है अनुच्छेद एक सौ चौंतीस एक में अपीलेट जुरिडिक्शन है। आगे उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामलों की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? उच्चतम न्यायालय में निर्वाचन से संबंधित जो विवाद होते हैं उसके सुनवाई के लिए कम से कम पाँच सदस्य होने जरूरी है। आगे यहाँ पर दिए गए हैं सर्वोच्च न्यायालय संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद, एक एक करके पॉइंट वाइज समझते चलेंगे। पहला है संविधान के भाग पाँच में 124 से 147 तक सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। 124 से एक तक सर्वोच्च न्यायालय के प्रावधान हैं। आगे अनुच्छेद अनुच्छेद 124 में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना एवं गठन संबंधी प्रावधान, गठन और स्थापना अनुच्छेद 124। पूरे ओवरऑल अगर देखें तो सर्वोच्च न्यायालय की वर्णन जो है वह अनुच्छेद 124 से कुल एक के बीच में की गई है और यह भाग पाँच में सम्मिलित है। आगे अनुच्छेद 126 के अंतर्गत कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। आगे अनुच्छेद 127 के अंतर्गत तदर्थ न्यायाधीशों यानी कि एडहॉक जस्टिस की नियुक्ति की जाती है। अनुच्छेद 128 के अंतर्गत सेवानिवृत्त न्यायाधीशों को भी सर्वोच्च न्यायालय की बैठक में उपस्थित होने के लिए बुलाया जा सकता है। अनुच्छेद एक सौ उनतीस उच्चतम न्यायालय को अभिलेख न्यायालय घोषित करता है। अनुच्छेद एक सौ उनतीस जो है जो यह बताती है supreme court court of record भी होगी। आगे अनुच्छेद 130 उच्चतम न्यायालय का स्थान सीट ऑफ सुप्रीम कोर्ट निर्धारित करने की मुख्य न्यायाधीश की शक्ति है। आगे अनुच्छेद 131 में उच्चतम न्यायालय की आरंभिक या मूल अधिकारिता ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन का विवरण है। अनुच्छेद 136 में अपील के लिए उच्चतम न्यायालय की विशेष अनुमति स्पेशल लीव टू अपील का प्रावधान है। आगे अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में उच्चतम न्यायालय की अपने निर्णयों के पुनर्विचार की शक्ति के बारे में उल्लेख। अनुच्छेद 141 के अनुसार उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित विधि सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होगी, यह अनुच्छेद 41 में वर्णित है।
आगे अनुच्छेद 143 में राष्ट्रपति की समस्त न्यायालय उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति होगी। अनुच्छेद 143 में यह वर्णित है कि राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से परामर्श ले सकता है, पर राष्ट्रपति वह निर्णय को या आदेश को मानने के लिए बाध्य नहीं होती है। आगे अनुच्छेद 145 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति के अनुमोदन से न्यायालय की कार्य पद्धति का प्रक्रिया को विनियमित करने के लिए नियम बनाने की शक्ति दी गई है। आगे अनुच्छेद 146 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय के अधिकारियों के एवं सेवकों की नियुक्ति संबंधी प्रावधान किए गए हैं। आगे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों के वेतन, भत्ते व पेंशन भारत की संचित निधि यानी consolidated fund of India पर भारित होती है। आगे केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति आती है, यह इसकी मूल अधिकारिता के अंतर्गत। आगे उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में प्रतिपादित किया है? यह प्रतिपादित की गई है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, जो कि उन्नीस सौ तिहत्तर में थी और इसमें कही गई संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित की गई थी। आगे पॉइंट है, केवल सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। Appointment of ad hoc जज इन सुप्रीम कोर्ट। आगे संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनरावलोकन हेतु अधिकृत करता है? यह है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस। आगे भारत में संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत, मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत यह है न्यायिक समीक्षा। आगे संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है? संविधान की व्याख्या की जाती है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा। आगे उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता के अंतर्गत कौन से मामले आते हैं? इसके अंतर्गत मूल अधिकारों का प्रवर्तन आते हैं। आगे भारतीय संविधान का संरक्षक कौन होता है? कस्टडियन कौन होती है? वह है सर्वोच्च न्यायालय। आगे यहाँ पर दिए गए हैं न्यायाधीशों को प्राप्त उन्मुक्तियाँ। न्यायाधीशों को जो प्राप्त उन्मुक्ति है इनमें अगर देखें तो अनुच्छेद 121, अनुच्छेद 121 उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के आचरण के संबंध में संसद में चर्चा पर प्रतिबंध लगाता है। इसके अनुसार उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों के किसी न्यायाधीश द्वारा अपने कर्तव्य के निर्वहन में किए गए किसी आचरण के विषय में संसद में कोई चर्चा नहीं होगी, किंतु जब ऐसे न्यायाधीश को हटाने के प्रस्ताव पर संसद में विचार चल रहा हो तो उसके संबंध आचरण पर संसद में चर्चा की जा सकेगी।
आगे न्यायालय की अवमानना। न्यायालय की अवमानना से तात्पर्य यह है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनतीस में सर्वोच्च न्यायालय तथा अनुच्छेद 215 में उच्च न्यायालयों की अवमानना के संबंध में शक्तियों का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद एक सौ उनतीस जो है जिसमें उच्च न्यायालय के कंटेम्प्ट और अनुच्छेद 215 के अवमानना यानी कंटेम्प्ट की शक्ति का प्रावधान दिया गया है। आगे न्यायाधीशों पर प्रतिबंध यानी कि रिस्ट्रिक्शन ऑन जज। कोई व्यक्ति जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश रह चुका है भारत में किसी न्यायालय या प्राधिकारी के समक्ष वकालत या कार्य नहीं कर सकता और यह वर्णन मिलती है अनुच्छेद सात के अनुसार। अनुच्छेद 124 सात के अनुसार यह कही गई है। आगे भारत के प्रथम दलित मुख्य न्यायाधीश कौन थे? वह न्यायमूर्ति के जी बालकृष्णन। पहले दलित मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति के जी बालकृष्णन। आगे संविधान की व्याख्या से संबंधित सभी विवाद सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष किस अधिकारिता के अंतर्गत आते हैं? यह है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत। आगे कानूनी मामलों पर उच्चतम न्यायालय से किसे परामर्श लेने का अधिकार है? कानूनी मामलों पर उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार राष्ट्रपति को है। आगे पॉइंट, मूल अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह की अपनी ज़िंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाता है। यह धारणा गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब के उच्चतम न्यायालय में व्यक्त की गई थी। आगे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करेगा? भारतीय नागरिक की मौलिक अधिकार की सुरक्षा सर्वोच्च न्यायालय करती है अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। आगे पॉइंट है, सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार के चार भागों में बांटा जा सकता है। वह है संवैधानिक विषयों से जुड़ी अपीलें जो कि अनुच्छेद 132, सिविल विषयों से जुड़ी अपीलें अनुच्छेद 133, आपराधिक विषयों से जुड़ी अपीलें अनुच्छेद 134 और विशेष अनुमति से की जाने वाली अपीलें अनुच्छेद 136। यह कुल चार प्रकार की अपीलीय क्षेत्राधिकार है जिनमें संवैधानिक, सिविल, आपराधिक और विशेष अपील। आगे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए किस व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष तक उच्च न्यायालय में वकालत करनी होगी? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए किसी भी व्यक्ति को 10 वर्ष तक हाई कोर्ट में वकालत करनी होती है। आगे न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ यह है कि सर्वोच्च न्यायालय राज्य के ऐसे कानून जो संविधान के विपरीत हो उसे असंवैधानिक घोषित कर सकता है।
आगे, भारत के न्यायालयों में से किसे या किन्हें अभिलेख न्यायालय माना जाता है? अभिलेख न्यायालय के रूप में मानी जाती है उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय, यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों को अभिलेख न्यायालय मानी जाती है। आगे, लोकहितवाद यानी पीआईएल की संकल्पना का उद्गम किस देश से लिया देश में हुआ था? संयुक्त राज्य अमेरिका। आगे पॉइंट, भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है। इसके सभी निर्णयों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। आगे, मूल अधिकारों के उल्लंघन के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय में अनुच्छेद बत्तीस तथा उच्च न्यायालय में अनुच्छेद 226 के तहत रिट की जारी की जाती है। जो हमारी मूल अधिकार है फंडामेंटल राइट, उसके अनुसार सुप्रीम कोर्ट में अनुच्छेद 132 के तहत और सॉरी अनुच्छेद 32 के तहत और हाई कोर्ट में अनुच्छेद 226 के तहत रीट जारी की जाती है। इन्हें पांच प्रकार की कुल रीट प्राप्त है। अगला चैप्टर है हमारा राज्यपाल। राज्यपाल यानी कि गवर्नर। बात करें तो पहला पॉइंट है, भारतीय संविधान में राज्यपाल को मनोनीत किए जाने की पद्धति में किस देश का अनुसरण किया गया है? यह अनुसरण था कनाडा का। आगे, राज्य का कार्यकारी एवं संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्य का कार्यकारी और संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल। आगे, किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? राज्यपाल की नियुक्ति अनुच्छेद 155 के अंतर्गत की जाती है। आगे, विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? राज्यपाल को मनोनीत की जाती है कुल सदस्यों का एक बटा छः। आगे, यदि राज्यपाल संसद अथवा विधानसभा का सदस्य है तो जिस तिथि को वह राज्यपाल का पद धारण करेगा उसी तिथि से उसका संसद अथवा राज्य विधानसभा के पद रिक्त मान लिए जाएंगे। आगे, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश तथा ओडिशा में एक जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। जनजातीय कल्याण मंत्री जो है यह झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और ओडिशा राज्य में है। आगे, राज्य विधानसभा के सत्रावसान का आदेश किसके द्वारा दिया जाता है? यह दी जाती है राज्यपाल द्वारा। आगे, राज्यपाल किसके सलाह पर जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, स्थानांतरण और प्रोन्नति कर सकता है? यह की जाती है उच्च न्यायालय की सलाह पर।
आगे, राज्यपाल के वेतन और भत्ते किस निधि से दिए जाते हैं? वेतन और भत्ते दी जाती है राज्य के संचित निधि से, जबकि पेंशन दी जाती है भारत सरकार की संचित निधि से। आगे पॉइंट, भारत के संविधान में राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध महाभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है। राज्यपाल के विरुद्ध महाभियोग चलाई नहीं जाती है। आगे, राज्यपाल किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रखता है? यह अनुच्छेद है 201, जिसके तहत राज्यपाल किसी भी अनुच्छेद को राष्ट्रपति के विचार के लिए रख सकता है। आगे, वर्तमान में राज्यपाल का वेतन कितना है? वह है साढ़े तीन लाख, यानी तीन लाख पचास हजार। आगे, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? राष्ट्रपति उत्तरदायी होता है, सॉरी राज्यपाल उत्तरदायी होता है राष्ट्रपति के। आगे, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। राज्यपाल पुनर्नियुक्ति के भी योग्य होता है। आगे यहाँ है राज्यपाल द्वारा की जाने वाली नियुक्तियाँ। राज्यपाल द्वारा जो नियुक्ति की जाती है उनमें है एडवोकेट जनरल यानी राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य, राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य तथा विश्वविद्यालय के उपकुलापति यानी वाइस चांसलर की नियुक्ति करती है। साथ ही राज्य वित्त आयोग का गठन राज्यपाल द्वारा की जाती है। आगे, राज्यपाल उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के विषय में राष्ट्रपति को परामर्श देता है। आगे, राज्यपाल को राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को निलंबित करने का अधिकार भी होती है। लोक राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य को निलंबन की जाती है राज्यपाल द्वारा। आगे, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति। आगे, भारत में राज्यपाल बनने वाली पहली महिला कौन थी? सरोजनी नायडू। आगे, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? राज्य विधानसभा में आंग्ल भारतीयों का प्रावधान की गई है अनुच्छेद 333 के द्वारा। आगे यहाँ दिए गए हैं राज्यपाल से संबंधित प्रमुख अनुच्छेद। बात करें तो पहला है अनुच्छेद एक सौ तिरपन। अनुच्छेद एक सौ तिरपन में वर्णित है राज्य के राज्यपाल। अनुच्छेद एक सौ चौवन राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित। अनुच्छेद 160 आकस्मिक परिस्थितियों में राज्यपाल के कार्य। अनुच्छेद एक सौ इकसठ क्षमादान तथा कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति। आगे अनुच्छेद एक सौ तिरसठ यह मंत्रिपरिषद द्वारा राज्यपाल को सलाह एवं सहयोग देना। और अनुच्छेद 200 राज्य विधानसभा द्वारा पारित विधेयकों पर राज्यपाल की अनुमति। और अनुच्छेद 201 राज्य विधानसभा द्वारा पारित विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ सुरक्षित रखना। अनुच्छेद 213 राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति। राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद 213 के तहत। अनुच्छेद 233 राज्यपाल द्वारा जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति। आगे सरोजनी नायडू ने राज्यपाल को सोने के चिड़िया में निवास करने वाली चिड़िया की संज्ञा दी है। सोने के पिंजरे के निवास करने वाली चिड़िया की संज्ञा राज्यपाल को सरोजनी नायडू ने कही। आगे है हमारा चैप्टर राज्य विधानमंडल, स्टेट लेजिस्लेचर या एल एस एल। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट्स करते रहेंगे। बात करें अगर राज्य विधानमंडल की, तो भारत में राज्य विधानमंडल का उच्च सदन कौन सा है? भारत में राज्य विधानमंडल का उच्च सदन होता है काउंसिल ऑफ स्टेट, विधान परिषद। आगे राज्यों के वित्तीय लेखों पर कौन नियंत्रित करता है? राज्य का वित्तीय लेख पर नियंत्रण करती है सीएजी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। आगे पॉइंट, राज्य में उच्चतम उच्च सदन यानी कि विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति संबंधित राज्य के विधानसभा द्वारा पूर्ण बहुमत से पारित प्रस्ताव और संसद द्वारा साधारण बहुमत से पारित प्रस्ताव के द्वारा की जाती है। आगे विधान परिषद की साधारण विधेयक को अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? विधान परिषद साधारण विधेयक को अधिकतम चार महीने तक रोक सकती है। आगे राज्य परिषद में से संबंधित अनुच्छेद, पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में कही गई है राज्यपाल को सलाह एवं सहमत सहायता के लिए मंत्रिपरिषद का गठन। अनुच्छेद एक सौ चौसठ राज्य के मंत्रिमंडल का सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा के प्रति। अनुच्छेद एक सौ छियासठ राज्य सरकार के कार्य का संचालन।
आगे अनुच्छेद एक सौ सड़सठ कहता है राज्यपाल को सूचना प्रदान करने का मुख्यमंत्री का कर्तव्य। आगे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन एवं उसे समाप्त करने का अधिकार है? विधानसभा को विधान परिषद गठन करने की और उसकी समाप्ति का अधिकार अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर। आगे राज्य की विधानसभाओं के सदस्यों की संख्या किस अनुच्छेद में निर्धारित की गई है? विधानसभा में सदस्यों की संख्या निर्धारित की गई है अनुच्छेद 170 में। आगे राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन कौन करता है? राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन भारत का निर्वाचन आयोग करता है। आगे राज्य विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता, परंतु इसे समाप्त किया जा सकता है। आगे भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है? यह है गोवा में। आगे राज्य का विधानसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? उपाध्यक्ष को। आगे विधानसभा के सदस्यों की निर्हता यानी कि डिस्क्वालिफिकेशन से संबंधित प्रश्नों पर अंतिम निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? यह है राज्यपाल द्वारा। आगे विधानसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष। आगे विधानसभा के विघटन के पश्चात उसका अध्यक्ष अधिकतम छह माह समय तक अपने पद पर बना रह सकता है। आगे राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? राज्य सरकार के मंत्री के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण राज्य विधानसभा द्वारा की जाती है। आगे वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में कितने पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल थे? अनुच्छेद सॉरी वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में जो गठित की गई थी द्विसदनीय विधानमंडल, उसमें पुनर्गठित राज्य सिर्फ पाँच। आगे प्रथम महिला मुख्यमंत्री भारत के किस राज्य में बनी थी? प्रथम मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की सुचेता कृपलानी थी, जो कि उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच रही। अब यहाँ दिए गए हैं विधानसभा में सदस्यों की संख्या, राज्य और सदस्य। बात करें आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश में विधानसभा के सदस्य 175, अरुणाचल प्रदेश में 60, असम में 126, बिहार में कुल 243, छत्तीसगढ़ में 90, गोवा में 40, गुजरात में एक सौ बेरासी, हरियाणा 90, हिमाचल प्रदेश अड़सठ, झारखंड इक्यासी, कर्नाटक 224, केरल 140, मध्य प्रदेश 230, महाराष्ट्र 288 विधानसभा सीटें हैं।
आगे देखें मणिपुर, मणिपुर में 60, मेघालय में 60, मिजोरम में 40, नागालैंड में 60, उड़ीसा 147, पंजाब 117, राजस्थान 200, सिक्किम 32, तमिलनाडु 234, तेलंगाना 119, त्रिपुरा 60, उत्तर प्रदेश 403, उत्तराखंड 70 और पश्चिम बंगाल दो सौ चौरानवे विधानसभा सीटें हैं। बात करें अगर केंद्र शासित प्रदेश की, तो केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली में 70 और पुडुचेरी में 30, जम्मू कश्मीर तिरासी प्लस चौबीस पीओ के लिए अतिरिक्त है, यानी जम्मू कश्मीर में तिरासी और पीओके को मिलाकर के प्लस चौबीस और। आगे मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है और ये राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। अगला चैप्टर है उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट। हाई कोर्ट के बारे में अब बात करेंगे। पॉइंट देखें तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार अंतर्गत आते हैं? अंडमान और निकोबार द्वीप जो है यह कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत आती है। आगे उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते किस निधि से दिए जाते हैं? उच्च न्यायालय के वेतन और भत्ता दिया जाता है राज्य के संचित निधि से। आगे उच्चतम न्यायालय के निर्णय से पूर्व किस उच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया है कि एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैर कानूनी होगा? यह वक्तव्य दिया है इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने। उसने कहा कि एक ही बार में तीन तलाक कहना यह इलीगल है। आगे न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया में तीन सदस्यीय समिति। न्यायाधीश को हटाने के लिए तीन सदस्य होते हैं, जिनमें प्रमुख है भारत के मुख्य न्यायाधीश या उच्चतम न्यायालय का कोई अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और एक प्रख्यात विधिवेत्ता। आगे एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है? राष्ट्रपति को। आगे उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी सेवानिवृत्ति बासठ वर्ष। आगे जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु रिट जारी करता है तो उस लेख को क्या कहते हैं? जब रिट जारी किया जाता है और यह रिट जब किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन के लिए की जाती है उसे मैंडमस या परम आदेश कहा जाता है। उच्च न्यायालय द्वारा कुल पांच प्रकार की रिट जारी की जाती है।
आगे, भारत में उच्च न्यायालयों की कुल संख्या कितनी है? वर्तमान में भारत में उच्च न्यायालय की संख्या 25 है। अगला आगे है, संपत्ति का अधिकार वर्तमान में वैधानिक अधिकार है जिसकी रक्षा के लिए उच्च न्यायालय रीट जारी करती है। संपत्ति का अधिकार जो कि पहले हमारा मूल अधिकार था उसे हटा करके वैधानिक अधिकार बनाई गई और इसकी रक्षा करता है उच्च न्यायालय। आगे, राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार के अंतर्गत कौन सा अधिकार नहीं आता? राज्य उच्च न्यायालय के अंतर्गत परम परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार नहीं आती है। आगे, अधीनस्थ न्यायालय यानी सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स की कार्य पद्धति का परीक्षण कौन सी याचिका करती है? यह कार्य के परीक्षण करता है उत्प्रेक्षण यानी सर्टेरियो। आगे पॉइंट, मूल अधिकारों का संरक्षण उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों की अधिकारिता में होता है। आगे, भारत के संविधान के अनुसार जिला न्यायाधीश के अंतर्गत कौन सम्मिलित नहीं होती है? डिस्ट्रिक्ट जज के अंतर्गत ट्रिब्यूनल जज यानी कि अधिकरण न्यायाधीश शामिल नहीं होती है। अब यहाँ पर दिए गए हैं उच्च न्यायालय से संबंधित अनुच्छेद। उच्च न्यायालय से संबंधित सभी प्रमुख अनुच्छेद की बात करें तो यहाँ पर दिए गए हैं अनुच्छेद और उससे संबंधित विषय वस्तु। पहला देखिए अनुच्छेद 214। अनुच्छेद 214 में कही गई है राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था। अनुच्छेद 215 कहता है उच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय के रूप में कार्य करेगा। अनुच्छेद 216 उच्च न्यायालय का गठन। अनुच्छेद 217 उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद की नियुक्ति तथा अर्हता यानी योग्यता। अनुच्छेद 218 उच्च न्यायालय में उच्चतम न्यायालय से संबंधित कुछ प्रावधानों का लागू होना। आगे अनुच्छेद 219 उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की शपथ ग्रहण। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की शपथ ग्रहण अनुच्छेद 219। आगे अनुच्छेद 220 स्थायी न्यायाधीश बहाल होने के बाद प्रैक्टिस पर प्रतिबंध। आगे 221 न्यायाधीशों का वेतन और भत्ता। 222 किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरण। अनुच्छेद 223 कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति। अनुच्छेद 224 अतिरिक्त एवं कार्यवाहक न्यायाधीशों की नियुक्ति। अनुच्छेद 224 ए उच्च न्यायालयों के में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की नियुक्ति। अनुच्छेद 225 उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार। अनुच्छेद 226 कुछ रिट याचिकाओं जारी करने के उच्च न्यायालय की शक्ति। अनुच्छेद 226 ए अनुच्छेद 226 के अंतर्गत केंद्रीय अधिनियमों की वैधानिक वैधता पर विचार नहीं किया जाना यानी कि निरस्त करना। अनुच्छेद 227 उच्च न्यायालय की सभी अधीनस्थ न्यायालयों पर अधीक्षण की शक्ति। अनुच्छेद 228 उच्च न्यायालय में कुछ मामलों का स्थानांतरण। अनुच्छेद 228 ए राज्य अधिनियमों की वैधानिक संवैधानिक वैधता से संबंधित प्रश्नों के विस्तार के लिए विशेष प्रावधान।
अनुच्छेद दो सौ उनतीस पदाधिकारियों तथा सेवक एवं उच्च न्यायालयों में के व्यय। अनुच्छेद 230 उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार। अनुच्छेद 231 दो या अधिक राज्यों के लिए एक साझे उच्च न्यायालय की स्थापना। आगे है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पेंशन भारत की संचित निधि से दी जाती है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जबकि वेतन और भत्ते दी जाती है राज्य के संचित निधि से। आगे आगे है उच्च न्यायालय पीठ की अवस्थिति एवं क्षेत्राधिकार। एक एक करके समझेंगे तो पहला है कोलकाता। कोलकाता उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी अठारह सौ बासठ ईस्वी में। यह राज्य क्षेत्रीय अधिकार है पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की। और इसकी मुख्य पीठ की बात करें तो कोलकाता और इसका खंड पीठ पोर्ट ब्लेयर में। दूसरा है मुंबई। दूसरा मुंबई की स्थापना अठारह सौ बासठ में, इसका राज्य क्षेत्रीय अधिकार महाराष्ट्र, दादरा व नगर हवेली तथा दमन दीव और गोवा। इसका मुख्य पीठ मुंबई और साथ ही खंडपीठ में नागपुर, पणजी, औरंगाबाद में। तीसरा मद्रास। मद्रास की स्थापना अठारह सौ बासठ में, क्षेत्रीय अधिकार तमिलनाडु और पुडुचेरी, मुख्य पीठ मद्रास। चौथा है कर्नाटक। कर्नाटक उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, राज्य क्षेत्र कर्नाटक और मुख्य पीठ बंगलुरु। अगला है इलाहाबाद। इलाहाबाद की स्थापना अठारह सौ छियासठ ईस्वी में और यह क्षेत्राधिकार है उत्तर प्रदेश। इसका मुख्य पीठ है इलाहाबाद, जबकि खंडपीठ लखनऊ में। पटना उच्च न्यायालय। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में, राज्य क्षेत्र है बिहार और मुख्य खंडपीठ है मुख्य पीठ है पटना। अगला है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में और इसका राज्य क्षेत्र है जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख, मुख्य पीठ श्रीनगर व जम्मू। आगे मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस में, राज्य मध्य प्रदेश और मुख्य पीठ जबलपुर, जबकि अन्य खंडपीठ इंदौर व ग्वालियर। आगे पंजाब व हरियाणा। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में, क्षेत्र है पंजाब, हरियाणा तथा चंडीगढ़ और मुख्य पीठ चंडीगढ़। आगे गुवाहाटी। गुवाहाटी के अंतर्गत इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई और असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश आती है। इसका मुख्य पीठ गुवाहाटी में, जबकि खंडपीठ कोहिमा, इम्फाल और अगरतला में। आगे ओडिशा। ओडिशा उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में, राज्य ओडिशा और खंडपीठ मुख्य खंडपीठ जो है कटक। आगे राजस्थान। राजस्थान उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ उनचास, राज्य राजस्थान में और मुख्य पीठ जोधपुर, जयपुर में खंडपीठ। आगे आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में, राज्य आंध्र प्रदेश, मुख्य खंडपीठ अमरावती।
केरल, केरल के स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में केरल व लक्षद्वीप इसका राज्य क्षेत्र और एर्नाकुलम मुख्यपीठ। गुजरात, गुजरात उच्च न्यायालय की स्थापना 1960 में गुजरात है इसका राज्य क्षेत्र और अहमदाबाद मुख्यपीठ। दिल्ली, दिल्ली की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में क्षेत्र दिल्ली और खंडपीठ जो है मुख्यपीठ दिल्ली। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में राज्य हिमाचल प्रदेश और इसका मुख्यपीठ शिमला। सिक्किम, सिक्किम उच्च न्यायालय की स्थापना 1975 में और सिक्किम इसका राज्य क्षेत्र गंगटोक मुख्यपीठ। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ उत्तराखंड और झारखंड राज्य की जो उच्च न्यायालय है वह 2000 में स्थापित की गई थी। बात करें छत्तीसगढ़ की तो छत्तीसगढ़ का छत्तीसगढ़ में ही और बिलासपुर मुख्यपीठ। उत्तराखंड, उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना 2000, उत्तराखंड इसकी मुख्य नैनीताल मुख्यपीठ। झारखंड, झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना 2000 और झारखंड इसका राज्य और मुख्यपीठ रांची। आगे है मेघालय, मेघालय मणिपुर और त्रिपुरा जो कि 2013 में बनाई गई थी। मेघालय का मेघालय ही है और शिलोंग मुख्यपीठ, मणिपुर का मणिपुर में ही इम्फाल मुख्यपीठ, त्रिपुरा का त्रिपुरा और अगरतला मुख्यपीठ। अगला है पच्चीसवा तेलंगाना, तेलंगाना 2018 में बना मुख्य राज्य तेलंगाना और मुख्यपीठ हैदराबाद। यहाँ पर विशेष दिए गए हैं सात केंद्र शासित प्रदेश भिन्न भिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों के अंतर्गत आते हैं। साथ ही यहाँ पर विशेष है छह उच्च न्यायालय इलाहाबाद, बॉम्बे, गुवाहाटी, मध्य प्रदेश, मद्रास व राजस्थान की एक अस्थायी खंडपीठ है। केरल केवल कर्नाटक उच्च न्यायालय मुख्य पीठ बेंगलुरु की दो सर्किल खंडपीठ है, धारवाड़ और गुलबर्गा की। आगे निवारक निरोध यानी प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए कितने समय तक बंदी बनाकर रखा जा सकता है? प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंतर्गत तीन माह तक लगाया जा सकता है। आगे इलाहाबाद उच्च न्यायालय का गठन कब हुआ था? वर्ष अठारह सौ छियासठ में। आगे न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है, यह लागू की जाती है प्रतिषेध यानी कि प्रोहिबिशन। आगे उच्च न्यायालय की अधीक्षण शक्ति में सैन्य न्यायालय यानी मिलिट्री कोर्ट शामिल नहीं होती है। आगे उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश अन्ना चांडी थी तथा प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश लीला सेठ थी। आगे हमारा चैप्टर है केंद्र राज्य संबंध यानी सेंटर स्टेट रिलेशन। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करते रहेंगे और कमेंट करके हमें बताएंगे वीडियो आपको कैसी लगी। आप लोग का कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलती है और लाइक तो आप प्रेम पूर्वक करते ही हैं।
बात करें अगर केंद्र राज्य संबंध से तो पहला पॉइंट है, भारत की संघीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से प्रेरित है? संघीय शासन प्रणाली प्रेरित है कनाडा से। आगे, किस सूची के विषय पर केंद्र व राज्य सरकारें दोनों कानूनें बना सकती है? समवर्ती सूची कंकरेंट लिस्ट पर केंद्र और राज्य सरकारें कानून बना सकती है। आगे, केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची में है? सातवीं अनुसूची। केंद्र राज्य संबंधों पर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में राजा मन्नार समिति का गठन किस राज्य के द्वारा किया गया था? राजा मन्नार समिति का गठन तमिलनाडु द्वारा उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई। आगे, संघ सूची में किए गए संशोधन। संघ सूची में जो संशोधन किए गए उनमें पहला था छठे संविधान संशोधन। छठा संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा प्रविष्टि संख्या बानवे का जोड़ी गई। इसका विषय समाचार पत्रों की भिन्न वस्तुओं के अंतर्राज्यीय क्रय या विक्रय पर कर। सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा प्रविष्टि संख्या तैंतीस का लोप किया गया। इसका विषय केंद्र के उद्देश्यों के लिए संपत्ति का अधिग्रहण। इसे संघ सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल किया गया। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा परिवेश टू का जोड़ी गई, जिसका संबंध किसी राज्य में केंद्र के सशस्त्र बलों की नियुक्ति से है। अगला है छियालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरासी। इसके द्वारा प्रविष्टि संख्या बानवे ख जोड़ी गई, जिसका संबंध अंतर्राज्यीय व्यापार या वाणिज्य के दौरान होने वाले माल के प्रेषण यानी कि कोजाइमेंट कंसाइनमेंट पर कर से है। अगला है अठासीवां संविधान संशोधन 2003, इसके तहत प्रवेश संख्या बानवे ग जोड़ी गई। इसका संबंध सेवा कर यानी कि सर्विस टैक्स से है। आगे क्षेत्रीय परिषद यानी रीजनल काउंसिल का सृजन किसके माध्यम से किया जाता है? संसदीय कानून द्वारा। हमने पहले भी जाना है रीजनल काउंसिल जो है यह कुछ कुल पांच प्रकार की है, यह सृजित की जाती है संसदीय कानून द्वारा। आगे अंतर्राज्यीय परिषद इंटर स्टेट काउंसिल का उपबंध किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद दो सौ तिरसठ। आगे रेडियो या दूरदर्शनों के विज्ञापनों पर कौन कर लगाता है? यह है राज्य सरकार की द्वारा लागू लागू की गई। आगे पॉइंट है भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास राज्य सूची के विषय के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से संबंधित है। संसद की विधायी शक्तियों से संबंधित है अनुच्छेद दो सौ उनचास जो कि राज्य सूची के विषय में है।
आगे, केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया? यह किया गया था अनुच्छेद 245 तथा 246 के अंतर्गत। आगे, अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? अंतर्राज्यीय परिषद का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। आगे, संघ द्वारा कौन सा कर लगाया व वसूला जाता है तथा संघ तथा राज्यों में बांटा जाता है? संघ द्वारा कर को लगाया और वसूला जाता है और संघ और राज्य द्वारा लगाई जाती है कृषि आय के अतिरिक्त आय पर कर। आगे, सरकारी आयोग का गठन कब किया गया था? सरकारी आयोग का गठन वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। सरकारी आयोग का संबंध है केंद्र राज्य संबंध के बीच का। आगे है संघीय कर यानी कि संघ सूची प्रविष्टि 82 टू 92 ए। इसमें बात की गई है आयकर। आयकर में संघ सरकार में कृषि आय को छोड़कर, दूसरा है सीमा शुल्क जिसमें निर्यात शुल्क सहित, तीसरा तंबाकू और अन्य वस्तुओं पर उत्पादन शुल्क, अल्कोहलिक पेय पदार्थों, अफीम, गांजा, मादक औषधि तथा मादक पदार्थों को छोड़कर। अगला है हमारा निगम कर, कॉरपोरेट टैक्स। निगम कर और आगे व्यक्तियों तथा कंपनियों की संपत्तियों के पूंजी पर कर, कृषि भूमि को छोड़कर। छठा पॉइंट, संपदा शुल्क यानी एस्टेट ड्यूटी, कृषि भूमि से भिन्न संपत्ति पर। सातवां पॉइंट, संपत्ति के उत्तराधिकार पर शुल्क, कृषि भूमि को छोड़कर। आठवां पॉइंट, रेल, समुद्र या वायु मार्ग द्वारा ले जाने जाने वाले वस्तुओं और यात्रियों पर सीमा कर तथा रेल भाड़ों और माल भाड़ों पर कर। अगला नौवां पॉइंट, स्टॉक एक्सचेंज तथा वायदा बाजार यानी फ्यूचर मार्केट्स के संव्यवहारों पर स्टाम्प शुल्क से भिन्न कर। दसवां स्टाम्प शुल्क। ग्यारह समाचार पत्रों के क्रय विक्रय तथा उसमें प्रकाशित विज्ञापनों पर कर। बारहवां पॉइंट, समाचार पत्रों से भिन्न वस्तुओं के क्रय विक्रय पर कर अंतर्राज्यीय व्यापार के दौरान। अगला तेरह नंबर पॉइंट, माल के प्रेषण पर कर अंतर्राज्यीय व्यापार के दौरान और सेवाओं पर कर। आगे केंद्र सरकार जल विवादों के समाधान के लिए न्यायाधिकरण यानी ट्रिब्यूनल की स्थापना भी कर सकती है। जल विवाद के समाधान के लिए ट्रिब्यूनल की स्थापना केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। आगे है यहाँ पर राज्य कर यानी राज्य सूची समष्टि में जो कि 45 से तिरसठ के बीच में है। राज्य सूची का कर को बात करें तो भू राजस्व या लगान, कृषि आय पर कर, कृषि भूमि के उत्तराधिकार पर कर, कृषि भूमि पर संपदा शुल्क, भूमि और भवनों पर कर, खनिज अधिकारों पर कर, शराब, अफीम, गांजा तथा अन्य मादक पदार्थों और औषधियों पर उत्पाद कर यानी एक्साइज ड्यूटी, फिर स्थानीय उपयोग तथा बिक्री के लिए वस्तुओं के प्रवेश पर कर।
आगे विद्युत के उपभोग पर बिक्री पर कर, समाचार पत्रों से भिन्न वस्तुओं के क्रय पर कर, रेडियो या दूरदर्शनों के विज्ञापन पर कर, सड़क तथा अंतर्देशीय जलमार्ग जिसे इनलैंड वाटरवेज द्वारा ले जाए जाने वाले वस्तुओं या यात्रियों पर कर, सड़कों पर प्रयुक्त होने वाला टैक्स, जीव जंतुओं और नौकाओं पर टैक्स, पथ कर यानी कि टोल टैक्स या मार्ग कर, व्यापार व्यवसाय तथा रोजगार पर कर, प्रति व्यक्ति कर यानी कैपिटेशन टैक्सेज, विलासिताओं यानी मनोरंजन, जुआ तथा बोली लगाने पर कर, स्टाम्प शुल्क, संघ सूची में वर्णित दस्तावेजों से भिन्न दस्तावेज पर उपयुक्त विषयों में से किसी के संबंध में शुल्क, किंतु इसमें न्यायालय में ली जाने वाली शुल्क शामिल नहीं है। आगे संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान किया गया है कि विधि के प्राधिकार यानी अथॉरिटी ऑफ लॉ के बिना न तो कोई कर लगाया जा सकता है और न ही एकत्रित किया जा सकता है। विधि के प्राधिकार के बिना कोई कर एकत्रित नहीं किया जाता, यह है अनुच्छेद दो सौ पैंसठ। आगे पॉइंट है, सरकारी आयोग का गठन संघ और राज्यों के मध्य संबंधों की समीक्षा करने के लिए हुआ था। आगे अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कब किया गया? इंटर स्टेट काउंसिल की स्थापना 18 मई 1990 को की गई। आगे आयोग एवं समितियां यानी कि कमीशन एंड कमेटी, केंद्र राज्य संबंधों पर विचार करने के लिए समय समय पर विभिन्न आयोग एवं समितियों का गठन किया गया जो निम्नतर है। यह जो है यह सभी केंद्र और राज्य के बीच की समिति है। पहला बात करें राजमन्नार समिति। राजमन्नार समिति जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर में आई थी और इसके अध्यक्ष थे डी पी वी मन्नार। अगला है सरकारी आयोग। सरकारी आयोग का संबंध केंद्र राज्य संबंध के बीच में है और यह आई उन्नीस सौ तिरसठ में। इसके अध्यक्ष थे रंजीत सिंह सरकारिया। तीसरा है प्रशासनिक सुधार आयोग जो कि नौ सौ सॉरी उन्नीस सौ छियानवे में आई और यह इसके अध्यक्ष थे प्रशासनिक सुधार आयोग के मोरारजी देसाई। अगला है सीतलवाड़ समिति। सीतलवाड़ समिति उन्नीस सौ छियानवे में बनाई गई और इसके अध्यक्ष थे एम सी सीतलवाड़। एक और पुंछी आयोग जो कि 2007 में आई और इसके अध्यक्ष थे मदन मोहन पुंछी। आगे केंद्र राज्य संबंधों को विशेष रूप से किस प्रसंग में म्यूनिसिपल संबंध कहा गया है? म्यूनिसिपल संबंध कहा गया है वित्तीय मामलों में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में। आगे पॉइंट है अनुच्छेद 312 के अंतर्गत राज्यसभा में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित प्रस्ताव द्वारा संसद को किसी नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन का अधिकार दिया गया है। ये जो कह रही है नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन का अधिकार, यह है अनुच्छेद 12 में और राज्यसभा में उपस्थित मतदान के लिए दो तिहाई बहुमत से।
आगे, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंधों का विवरण दिया गया है? यह है भाग ग्यारह में। आगे, जल संबंधी विवादों का न्याय निर्णयन किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? न्याय निर्णयन जल संबंधी यह है अनुच्छेद दो सौ बासठ। आगे, प्रधानमंत्री की अनुपस्थिति में अंतर्राज्यीय परिषद की अध्यक्षता उसके द्वारा नियुक्त कैबिनेट स्तर के मंत्री द्वारा की जाती है। आगे, यह सुझाव किस समिति ने दिया कि राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत राज्य परिषद के पद धारित करने से संबंधित प्रावधान समाप्त कर दिया जाए? यह राज्यपाल को कहा गया था राज्यपाल प्रसाद पर्यंत राजमन्नार समिति द्वारा। आगे, भारतीय संविधान में संघ और राज्यों के प्रशासनिक संबंधों उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? यह है अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ तक। आगे, अंतर्राज्यीय परिषद इंटर स्टेट काउंसिल के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? इंटर स्टेट काउंसिल का गठन अनुच्छेद दो सौ तिरसठ। आगे पॉइंट है, अनुच्छेद दो सौ बासठ के अंतर्गत प्रदत्त शक्तियों के प्रयोग में से संसद द्वारा नदी बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन तथा अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन पारित किया गया। जल विवाद अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत केंद्र सरकार ऐसे विवादों के समाधान के लिए न्यायाधिकरण यानी ट्रिब्यूनल की स्थापना भी कर सकती है। आगे, तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री विश्वनाथ प्रताप सिंह, जिन्हें वीपी सिंह के नाम से भी जाना जाता है, की अध्यक्षता में अंतर्राज्यीय परिषद की प्रथम बैठक 10 अक्टूबर 1990 को हुई थी। यानी प्रथम इंटर स्टेट काउंसिल की बैठक 10 अक्टूबर 1990 को। आगे यहाँ है संघ राज्य संबंध, जो कि भाग 11 और 12 में दी गई है, अनुच्छेद 245 से दो सौ तिरानवे के बीच में। इसे कुल तीन भागों में बांटा गया है, जिनमें है विधायी संबंध, प्रशासनिक संबंध और वित्तीय संबंध। एक एक करके इसे समझते चलेंगे। पहले हम लोग बात करेंगे विधायी संबंध की। विधायी संबंध की बात करें तो इनमें अनुच्छेद 245, अनुच्छेद 245 कहता है संसद और राज्य विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों का विस्तार। अनुच्छेद 246 संसद और राज्य विधायिका द्वारा बनाए गए विशेष मामलों के कानून। अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस कुछ निश्चित अतिरिक्त न्यायालयों के गठन हेतु संसद की शक्ति।
आगे अनुच्छेद दो सौ उनचास संसद द्वारा राष्ट्रहित में राज्य सूची के किसी विषय पर विधान के निर्माण हेतु राज्यसभा द्वारा पहल। आगे अनुच्छेद 250 आपातकाल के दौरान राज्य सूची के किसी विषय पर विधि निर्माण की संसद की शक्ति। अनुच्छेद दो सौ इक्यावन जो अनुच्छेद दो सौ उनचास और अनुच्छेद 250 के अधीन संसद द्वारा निर्मित विधि के असंगत होने की स्थिति में राज्य विधि पर वरीयता। आगे अनुच्छेद दो सौ बावन दो या दो से अधिक राज्यों के लिए उनकी सहमति से विधि बनाने की संसद की शक्ति और उस विधि को किसी अन्य राज्य द्वारा अंगीकार किया जाना। अनुच्छेद दो सौ तिरपन अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी बनाने के लिए विधान निर्मित करने की संसद की शक्ति। अनुच्छेद दो सौ चौवन संसद द्वारा बनाई गई विधियों और राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधियों में असंगति की स्थिति में संसद द्वारा बनाई गई विधि प्रभावी होगी। अनुच्छेद 255 सिफारिशों और पूर्व मंजूरी के बारे में अपेक्षाओं को केवल प्रक्रिया का विषय मानना और यह और इस आधार पर उसे खारिज न करना। अगला है प्रशासनिक संबंध। प्रशासनिक संबंध की बात करें जिनमें पहला अनुच्छेद है दो सौ छप्पन। अनुच्छेद दो सौ छप्पन के तहत संसद द्वारा निर्मित विधि के अनुपालन को सुनिश्चित करने के लिए संघ द्वारा राज्यों को निर्देश दिया जाना राज्य और संघ की बाध्यता है। आगे अनुच्छेद दो सौ सत्तावन संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग के साथ साथ राष्ट्रीय या सामरिक महत्व के संचार साधनों के निर्माण और संरक्षण के संदर्भ में संघ का राज्य पर नियंत्रण। अनुच्छेद दो सौ अंठावन कुछ मामलों के संघ द्वारा राज्यों को शक्ति प्रदान करने का संघ का अधिकार। अनुच्छेद दो सौ अंठावन का राज्य द्वारा केंद्र को कार्य सौंपने की शक्ति। अनुच्छेद 260 भारत से बाहर के क्षेत्रों के संबंध में संघ के अधिकार। अनुच्छेद दो सौ इकसठ सार्वजनिक कार्य अभिलेख और न्यायिक कार्यवाही। अनुच्छेद दो सौ बासठ अंतर्राज्यीय नदी जल विवादों के जल के लिए न्यायाधिकरण का गठन। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ अंतर्राज्यीय परिषद का गठन। अगला है हमारा तीसरा वित्तीय संबंध। वित्तीय संबंध की बात करें तो अनुच्छेद दो सौ पैंसठ विधि के प्राधिकार के नियम बिना करों का आरोपण नहीं। अनुच्छेद दो सौ छियासठ कहता है भारत और राज्यों की संचित निधियों का लोक लेखा। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ आकस्मिकता निधि। अनुच्छेद दो सौ अड़सठ केंद्र द्वारा लगाए गए परंतु राज्यों द्वारा एकत्रित एवं विनियोजित कर। अनुच्छेद 270 संघ द्वारा लगाए गए और संग्रहित किंतु राज्य संघ राज्य के बीच वितरित किए जाने वाले कर। अनुच्छेद दो सौ इकहत्तर।
कुछ निश्चित चुंगी व कर पर केंद्र द्वारा लगाया गया अतिरिक्त प्रभार। अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस राज्यों के हितों से संबंधित कराधान वाले विधायकों के संदर्भ में राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति आवश्यक। अनुच्छेद 245 कुछ राज्यों को संघ से अनुदान। अनुच्छेद दो सौ छिहत्तर व्यवसाय, व्यापार और रोजगार पर कर। अनुच्छेद 280 राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक पांचवें वर्ष की समाप्ति पर वित्त आयोग का गठन। अनुच्छेद दो सौ इक्यासी वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के समक्ष रखा जाना। अनुच्छेद दो सौ तिरासी संचित निधि, आकस्मिकता निधि और लोकलेखा के में जमा धनराशियों की अभिरक्षा। अनुच्छेद दो सौ पचासी संघ की समाप्ति को राज्यपाल के कराधान से छूट। अनुच्छेद दो सौ छियासी वस्तुओं की बिक्री पर कर के अधिरोपण के विषय में निर्वर्धन। अनुच्छेद दो सौ सत्तासी विद्युत पर करों से छूट। अनुच्छेद दो सौ अट्ठासी पानी और बिजली के संबंध में राज्यों द्वारा कराधान से कुछ दशाओं में छूट। अनुच्छेद दो सौ नवासी राज्यों को संपत्ति और आय को संघ के कराधान से छूट। आगे केंद्र राज्य संबंधों के सुधार हेतु प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ छियासठ, राजमन्नार समिति उन्नीस सौ उनहत्तर, आनंदपुर साहिब प्रस्ताव उन्नीस सौ तिहत्तर, सरकारी आयोग उन्नीस सौ तिरासी और पुंछी आयोग 2007 का गठन किया गया था। यह सभी आयोग जो है वह केंद्र राज्य संबंधों के बीच में प्रशासनिक सुधार आयोग के रूप में है। आगे अगला चैप्टर है हमारा आपात उपबंध यानी इमरजेंसी प्रोविजन। इमरजेंसी प्रोविजन के बारे में जानेंगे। बात करें तो आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है संसद द्वारा। आगे किसने कहा था कि राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है? हृदयनाथ कुंजरू। आगे राज्य के राष्ट्रपति शासन किसकी सलाह पर लागू किया जाता है? राज्य में जो राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है वह सलाह दी जाती है राज्यपाल द्वारा। आगे राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितनी अवधि तक लगाया जा सकता है? अधिकतम तीन वर्ष तक। आगे अब तक की गई आपात घोषणाएं। पहला, अब तक अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग तीन बार किया गया। अनुच्छेद तीन सौ बावन में ही आपात घोषणाएं हैं और इन तीनों उद्घोषणाओं से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य इस प्रकार है। पहली बार 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को आपात की घोषणा की गई। इसका कारण था सितंबर उन्नीस सौ बासठ में चीन ने नेफा यानी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी क्षेत्र पर आक्रमण कर दिया था। इस क्षेत्र को अब अरुणाचल प्रदेश कहा जाता है।
नेफा को अब अरुणाचल प्रदेश के नाम से जानी जाती है। दूसरा पॉइंट है, आपात की दूसरी उद्घोषणा दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान द्वारा भारत के विरुद्ध अघोषित युद्ध छेड़ने के कारण की गई थी। यह उद्घोषणा उन्नीस सौ सतहत्तर तक लागू रही। तीसरा है, आपात की तीसरी उद्घोषणा आंतरिक अशांति के आधार पर 25 जून 1975 को की गई और यह उद्घोषणा 21 मार्च 1977 को वापस ली गई। आगे पॉइंट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा युद्ध, बाह्य आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के आधार पर की जा सकती है। आगे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह ब्रह्म बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति की राज्यों की रक्षा करे? यह अनुच्छेद के अंतर्गत है तीन सौ पचपन। आगे भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू की जाती है थ्री फाइव सिक्स में, तीन सौ छप्पन में। आगे भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा अभी तक एक बार भी नहीं की गई है। आगे राष्ट्रपति मूल अधिकारों यानी कि अनुच्छेद 20 एवं 21 के अतिरिक्त के कार्यान्वयन को किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थगित कर सकता है? अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर हमारी जो मौलिक अधिकार है वह स्थगित होती है अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के अंतर्गत। आगे संसद द्वारा आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है? एक माह के अंतर्गत। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया था? तीन सौ छप्पन सर्वप्रथम पंजाब में लागू की गई थी। आगे पॉइंट, राष्ट्रीय आपातकाल में लोकसभा की अवधि, ड्यूरेशन ऑफ लोकसभा आपातकाल की समाप्ति तक बढ़ाई जा सकती है, लेकिन एक समय में केवल एक वर्ष के लिए ही बढ़ाई जा सकती है। अब यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे आपातकाल के प्रकार एवं प्रभाव। पहला है अनुच्छेद तीन सौ बावन। अनुच्छेद तीन सौ बावन जिसे राष्ट्रीय आपात कहा जाता है, इसके बारे में जाने तो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान संघ और राज्यों के मध्य संघ और राज्यों के मध्य शक्ति का विभाजन समाप्त हो जाता है और संघ राज्य सूची के विषय पर भी विधि का निर्माण कर सकती है। दूसरा पॉइंट है, भारत की संघात्मक प्रणाली एकात्मक रूप में कार्य करने लगती है। तीसरा, अब तक राष्ट्रीय आपात का प्रयोग केवल तीन बार किया गया है।
आगे है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। तीन सौ छप्पन यानी राज्य आपात। राष्ट्रपति शासन में राज्य विधानसभाएं भंग कर दी जाती है और शक्तियों का विभाजन भी समाप्त हो जाता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत भारत की शासन प्रणाली एकात्मक स्वरूप ग्रहण कर लेती है। अब तक राष्ट्रपति शासन का प्रयोग भारत में लगभग 120 से अधिक बार किया जा चुका है। अनुच्छेद 360 वित्तीय आपात। वित्तीय आपात की बात करें तो वित्तीय आपातकाल में संघ और राज्यों के मध्य करों का विभाजन स्थापित कर दिया जाता है। संघ एवं राज्य के अधीन कार्यरत सभी व्यक्तियों के वेतन एवं भत्तों में कटौती की जा सकती है। इसके अंतर्गत उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी शामिल हैं। वहीं वित्तीय आपात का प्रयोग अब तक भारत में एक बार भी नहीं किया गया। आगे मूल संविधान में आपात की उद्घोषणा में सशस्त्र विद्रोह के स्थान पर आंतरिक अशांति का उल्लेख था। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हम इस वीडियो को यहीं पे लास्ट करते हैं। ये हमारा पार्ट टू हुआ। इसके आगे के और भी पार्ट आएंगे, एक पार्ट और आएंगे जहां पर हम लोग जानेंगे पॉलिटी से संबंधित सभी अन्य तथ्य। ये हमारी पार्ट टू कंप्लीट हुई। इससे पहले पार्ट वन अपलोड की गई है, जो लोग नहीं देखे हैं उसे भी ज़रूर देख लेंगे। साथ ही अन्य सभी NCERT Saar Sangrah के हिस्ट्री और साइंस के पार्ट अपलोड किए गए हैं। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रहे होंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पीडीएफ डाउनलोड करेंगे और ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लेंगे। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।